तो भाई I Madhav Pahwa welcome you all to the journey of company secretary. ठीक है, घबराना एकदम नहीं है, डरना एकदम नहीं है। लोगों को जो बोलना है बोलने देना कि भाई बहुत टफ है, ऐसा लगेगा आपको, ऐसा बोलने को भी आएंगे, बहुत से लोग मिलेंगे आपको और बोलेंगे कि भाई बहुत टफ कोर्स है, ये है वो है, ऐसा सब लोग के बस की नहीं है। ऑब्वियस सी बात है, सबकी बस की नहीं है। इट्स वेरी ट्रू कि सबके बस की नहीं। अगर सबके बस की होती तो आज बहुत लोग company secretary, chartered accountants, cost accountants, financial analyst बन के बैठे होते, ठीक है, मगर सबके बस की नहीं होती है, ये हम लोग को भी पता है और ये आपको भी एहसास इसका करा हो जाएगा, अपने आप एहसास हो जाएगा, क्योंकि जब तक आपको पता नहीं चलेगा ना कि एक लेवल है क्या, टफनेस का लेवल क्या चीज़ है, तब तक आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि अभी तक आपने देखा नहीं ना। अभी you have just completed C S double eight, ठीक है, यही कंप्लीट करके आए हो अभी तक, उसके अलावा तो आपने अभी कुछ ऐसा किया नहीं है। और बहुत से लोग ग्रेजुएशन स्टार्ट हो गई होगी, यही हुआ होगा, ग्रेजुएशन इसमें स्टार्ट हो गया होगा, फर्स्ट ईयर होगा सबका, यही होगा, और कुछ तो इसके अलावा है नहीं। तो इसमें टेंशन की बात एकदम नहीं है। जैसे जैसे हम पढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे हम लोग का डेज और पास होते जाएंगे, कहाँ पे एग्जाम्स के, हम लोग को समझ आ जाएगा कि ये क्या चीज़ है। मगर आने वाले, आने वाले पाँच से छः महीने में, ठीक है, आने वाले पाँच से छः महीने में आपको समझ आ जाएगा कि भाई ये कंपनी सेक्रेटरी का जो सिलेबस है या जो प्रोफेशन है ये क्या चीज़ है। क्योंकि जो पहला ग्रुप है आपका एग्जीक्यूटिव का, एग्जीक्यूटिव का जो पहला ग्रुप है, चार पेपर हम लोग को करने हैं वहाँ पे, फोर सब्जेक्ट्स, JIGL जो मैं लूंगा, उसके बाद आपका कंपनी लॉ है, और एक आपका सेटिंग ऑफ अ बिजनेस है, और एक आपका अब चेंज हो गया थोड़ा, अब क्या हो गया आपका अकाउंट्स एंड एफएम, ये हो गया ना पोर्शन। तो ये पांच सब्जेक्ट हैं, ये बहुत मेजर सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। कंपनी लॉ ऑब्वियसली बात है, इट्स सब लाइक अ बैकबोन, आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। और जो हमारा ये jurisprudence, interpretation and general laws है, इसमें हम लोग अलग अलग लॉज के बारे में पढ़ेंगे। अभी मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में बता दूंगा कि क्या क्या पढ़ना है। हम लोग का नॉर्मल एक बेसिक इंट्रोडक्शन है, अभी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, खाली आपको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगे वो आप नोट कर सकते हो, दैट्स इट, ठीक है। बुक्स का एंड ऑल अभी काम हमारे पास कुछ नहीं है, वो हम लोग का बात का काम है। अभी एक दो क्लासेस खाली हम लोग इंट्रोडक्शंस पर रहेंगी, सो that आपको मैं बेसिक्स समझा दूं सब कुछ कि एक्चुअल में चीज़ें हैं क्या, सो that आपको आगे जाके कभी भी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना आए related to this subject and related to the CS का जो प्रोफेशन है, उसमें आपको कोई दिक्कतें नहीं आनी चाहिए। उसको आपको सब कुछ क्लैरिटी होनी चाहिए from the very first day, एक पहले दिन से ही आपके मन में सब कुछ क्लियर हो जाना चाहिए। और दुनियादारी के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है, ये अपने माइंड में चीज़ रख के चलनी है, ठीक है, क्योंकि आपने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। ऐसा नहीं है ना कि आज की आपकी पहली क्लास है कि आप पहले दिन आप सीएस करने जा रहे हो, नहीं, आपने सीएस सीट ऑलरेडी क्लियर कर लिया, मतलब ऑलरेडी आप एंटर तो हो चुके हो। अब तो आपके मन में बस एक ही चीज़ होनी चाहिए कि जब तक नहीं हो जाएगा नहीं छोड़ेंगे, ये माइंड में रखना है, ठीक है। अगर आपके माइंड में ये बात आ गई कि भाई मुझे मुश्किल लगने लग जाएगा, मुझे दिक्कतें आने लग जाएंगी, तो मेरे पास ऑप्शन है कि हम छोड़ देंगे, तो गए, तो कुछ नहीं हो सकता, तो आप बेटा ये नहीं कर पाओगे। तो अपने माइंड में ये माइंड में बना के रखना है कि ऑप्शन मेरे पास है ही नहीं, अब ऑप्शन नहीं, करना है तो करना है। अगर ये आपके मन में थॉट एक रहेगा तभी आप कर पाओगे, नहीं तो आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि भाई जो लेवल है टफनेस का अच्छा खासा है। पहले दिन से तैयार रहना, लास्ट मोमेंट के लिए ना छोड़ना। इट्स नॉट लाइक ग्रेजुएशन या आपके इलेवन ट्वेल्थ के एग्जाम्स नहीं है, ना सी एस डबल ई है, ऐसा कुछ भी इसके अंदर नहीं मिलेगा आपको। ये अपने माइंड में रख के चलना आप लोगों को। From the very first day जो चीज़ आपको क्लास में पढ़ाई जाएगी, जो भी चीज़ आपको पढ़ाई जाएगी, आपको घर जाके उसका रिवाइज करना है, उसके आपके जो भी नोट्स बनाने एंड ऑल वो आपको करना है from the very first day. अगर आपने बोला कि आज नहीं छोड़ दे, अपने आप से बोलोगे, मुझसे नहीं बोलोगे, ऑब्वियसली बात है, अपने आप से बोलोगे कि चलो यार आज छोड़ दो। किससे बोलते हैं पता है? जो आपका मन है ना वो है। पूरी जो कहानी है वो आपके मन की है। आपका मन बोलेगा आज छोड़ो, कल, कल नहीं परसों, वहां काम खराब हो जाएगा। तो ये चीजें आपको नहीं करनी। क्लियर है? क्लियर है? चलिए कहानी सुना है, एक कहानी सुनोगे? सुन लो, कहानी सुन लो। थोड़ा आपको ना मोटिवेशन की ज़रूरत है अभी, आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो समझ नहीं आएगा। क्योंकि मैं, मेरा आदत है कि हम लोग जब भी क्लासेस स्टार्ट करते हैं तो हम लोग की कोशिश होती है कि आप लोगों को मोटिवेट करते रहे थोड़ा थोड़ा, नहीं करेंगे तो दिक्कत होगी, क्योंकि आप लोग ना बिजी हो जाते हो अपनी लाइफ में आके। आप लोगों को, और ऐसा बच्चा ऐसा बिहेव करता है कि उसके ऊपर पता नहीं कितना बोझ है। वो बोझ किसका है? पढ़ाई का, और कुछ नहीं बोझ, ठीक है। आपके ऊपर कौन कौन भाई कमा रहा है ये बताओ? अर्निंग कोई मतलब नहीं, कोई बोझ नहीं, खाना पीना रहना सब कुछ माँ बाप दे रहे हैं हमारे, सब फैसिलिटीज़ हैं, तो बोझ किस बात का? खाली इस किताबों का बोझ है और कोई बोझ नहीं। तो हम लोग घबरा जाते हैं बस वही, उसीलिए हम लोग को कुछ ना कुछ मोटिवेशंस आपको देनी पड़ती है, दैट्स इट. क्लियर है? तो देखिए एक छोटी सी कहानी है, मैंने भी कहीं सुनी थी, हाँ मैं आपको ही बता देता हूँ कि हम जो मुझे समझ आता है कि हम लोग को ना अपना एक कंफर्ट जोन होता है, ठीक है, जहाँ पे हमको बहुत कंफर्टेबल फील होता है और हम लोग को वहीं मज़ा आता है काम करने में, ठीक है। और अगर हम कंफर्ट जोन में रहेंगे तो हम अपनी लाइफ में कुछ अलग सा नहीं कर पाएंगे, कुछ यूनिक हमसे नहीं हो पाएगा। ये सीधी सी बात है, ये आपको माइंड में होनी चाहिए। हम लोग को कुछ भी अगर बड़ा करना है, कुछ भी अच्छा करना है, हम लोग को कंफर्ट जोन के बाद अपना जाना पड़ेगा। आपका कंफर्ट जोन, आप बोलोगे सर मेरा कंफर्ट जोन है ये दिन में बस मैं एक या दो घंटे पढ़ सकता हूँ, इतना ही मुझसे पढ़ा जाएगा, this is the comfort zone, ठीक है। मगर एक दो घंटा पढ़ के क्या ये कंपनी सेक्रेटरी बन पाओगे आप? The answer is no, the answer is no. आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। आपको दो घंटे से काम नहीं बनेगा, आपको आगे जाके दस दस बारह बारह घंटे पढ़ने पड़ेंगे। और एक टाइम ऐसा आता है जहाँ पे सोलह सोलह घंटे भी पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। ये सब फेज हम लोग ने देखे, ठीक है, वही आपको बता रहे हैं। तो इसको बोलते हैं, अब आपका कंफर्ट जोन दो ही घंटे का है, मगर आपको उसके बाहर जाना पड़ेगा। क्यों जाना पड़ रहा है? Because you want to be a company secretary, that's it. यही है। हमको कुछ अगर पाना है तो उसके लिए हमको अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाना है। और अगर हम कंफर्ट जोन में लगे रहेंगे तो भाई नॉर्मल सी जो लाइफ आपकी चल रही है वैसे ही आपकी लाइफ स्मूथली एकदम चलती रहेगी, कोई दिक्कत नहीं। तो इसी से रिलेटेड स्टोरी है कि एक गुरु थे और एक शिष्य थे, ठीक है। गुरु और शिष्य समझ आती है आपको, ठीक है। गुरु थे, शिष्य थे, वो भाई किसी गांव में थे, बहुत पुराने जमाने की बात है, गांव में थे, किसी जंगल से आ रहे थे, तो बीच में एक गांव पड़ता है, तो वो सोचते हैं कि भाई आज नाइट स्टे यहीं पे कर दिया जाता है, फिर कल सुबह यहाँ से प्रस्थान करेंगे, ठीक है। होता क्या है, वहां पे जाते हैं गांव में, किसी एक बंदे के यहाँ, गांव के एक वासी था, उसके यहाँ पे उन लोग स्टे करते हैं, क्लियर। वहां पे रुकते हैं उसके यहाँ, तो भाई उससे गुरुजी उस बंदे से पूछते हैं, रात को खाना पीने खाने के बाद उससे बातें बातचीत होती है, तो उससे पूछते हैं कि भाई तुम अपनी जिंदगी का गुजारा, देखे कि भाई छोटा सा झोपड़ी है, वहीं रहता है वो बंदा, उसके बीवी हैं, बच्चे हैं। तो वो पूछते हैं कि भाई अपनी जिंदगी का गुजारा आप कैसे करते हैं, आपकी जिंदगी कैसे चलती है, ठीक है। तो बोलता है गुरुजी कुछ है नहीं मेरे पास, कुछ भी नहीं, आप देख रहे हैं हाल मेरा कैसा है, ना गाड़ी ना घोड़ा ना कुछ, कुछ भी नहीं, बस मेरे पास एक भैंस है, उसी भैंस पे हम सब लोग पल रहे हैं, उसी भैंस के बेस पे हम लोग पल रहे हैं, उसी से जो हम लोग कमा लेते हैं उस भैंस से, उसका दूध एंड ऑल सब बेच पाच के उसी से हम लोग का जीवन कट रहा है, बस दैट्स इट। उसने ये बात जैसे ही बोली तो गुरु जी ने क्या किया, जब सब सो गए, जब सब सो गए तो गुरु जी ने क्या किया, सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग उठते हैं और वो जो भैंस उसकी बंधी थी, भैंस को निकालते हैं और भैंस को लेके निकल जाते हैं। भैंस को लेके निकल गए, गुरुजी गए और साथ में उसका शिष्य भी उसके साथ चला गया। अब हुआ क्या, लेके तो चले गए और इस टाइम को होता गया, टाइम चलता गया, मगर जो शिष्य था ना उसको बात थोड़ा चुभी अंदर से, उसको थोड़ा दुख हुआ कि भाई उसकी रोजी रोटी सिर्फ उस भैंस के ऊपर थी, उसका परिवार खाली उसी पे डिपेंडेंट था पूरी तरीके से, और आपने तो उसकी भैंस भी ले ली, तो वो कैसे जिएगा। तो थोड़ा उसको जो शिष्य, अब शिष्य थोड़े ऐसे होते हैं ना, उनको नॉलेज ज्यादा नहीं होती, अब गुरु की लेवल एक अलग है, उनके माइंड में कुछ ना कुछ तो होगा ही ऐसा। वो लेके चले गए, ठीक है। टाइम निकलता गया, टाइम निकल, गुरु जी ने उसका कोई आंसर नहीं दिया कि क्यों मैंने ऐसा किया। उन्होंने बोला समय आएगा तुमको सब पता चल जाएगा। टाइम निकलता गया, गुरु जी की डेथ भी हो जाती है, आगे कम से कम दस पंद्रह साल हो गए। जब दस पंद्रह साल हो गए तो जो शिष्य था आज की डेट में वो भी एक गुरु बन गया, क्योंकि उनके शरण में ही था, तो वो भी अब गुरु एक बन गया और गुरु जी चले गए थे। उसने सोचा कि भाई दस पंद्रह साल पहले हम लोग एक गांव गए थे और वहां पे शिष्य के साथ ऐसा इन्होंने किया था, उसका उत्तर आज तक मुझे नहीं मिला कि ऐसा क्यों किया था। उसने बोला कि चलो एक काम करते हैं, उस गांव में एक बार चलते हैं और उसका, उस बंदे का हालचाल देख के आते हैं कि भाई बंदा कैसा है आज की डेट में। वो वहां जाते हैं तो देखते हैं जहां पे वो झोपड़ी थी, आज की डेट में वहां झोपड़ी नहीं थी, आज की डेट पे बड़ा सा मकान था। आज की डेट में जो उसकी जमीन बंजर थी, जहां पे कुछ उसका होता नहीं था, उसको कुछ मिलता नहीं था, वहां पे फल फूल सब खिले हुए हैं आज की डेट में। देख रहे तो भाई गाड़ी भी खड़ी है, घोड़े भी खड़े हुए हैं आज की डेट में। अब उसको समझ नहीं आया कि ये हुआ क्या, जिस बंदे के पास कुछ नहीं था ये ऐसा क्या हो गया। उस बंदे से उसने पूछा कि आपको याद है कि हम आपके पास इतने टाइम पहले आए थे? तो वो बोलता है अच्छे से याद है मुझे, मगर आप लोग चले कहाँ गए थे? और उसी रात के पता नहीं क्या हुआ कि मेरी भैंस भी कोई ले गया, मेरी भैंस या कहीं भाग गई। उसको ये फील था कि मेरी भैंस कहीं भाग गई है। तो उसने बोला कि ये कैसे फिर हो गया आज की डेट में? बोला जब मेरे पास भैंस थी तो हमारा पूरा परिवार उसी पे पूरी तरह से डिपेंड था, और जब मेरे पास कुछ नहीं था तब मैंने अपने आप को पहचाना कि मेरे अंदर कितनी कैपेबिलिटीज हैं, मैं क्या-क्या कर सकता हूं, क्योंकि मेरे पास जब कोई ऑप्शन बची ही नहीं तो मुझे करना पड़ा। जब मेरे पास कुछ नहीं बचा तो मुझे करना पड़ा, और मैंने इतनी मेहनत करी, इतनी मेहनत करी कि आज की डेट में मैंने ये बना लिया। मतलब हुआ क्या सर, जो उसके पास भैंस थी उस समय वो उसका एक कंफर्ट जोन था, दैट्स इट। जो उसके पास भैंस थी उसका दूध निकालना बेचना, वो अपने कंफर्ट जोन में रुका हुआ था, उसी से उसकी जिंदगी चल रही थी, उसी से बच्चे पाला जा रहा था। जैसे ही वो अपने कंफर्ट जोन के बाहर आया, क्योंकि भैंस गई, अब तो ऑप्शन बचा ही नहीं आपके पास, और जैसे ही वो अपने कंफर्ट जोन के बाद आया तो सर जो बंजर जमीन थी आज वहां पे सब कुछ फल फूल आ गए हैं, जो झोपड़ी थी वहां पे बंगले खड़े हो गए, और जहां पे उसके पास कुछ नहीं था गाड़ी घोड़ा, आज उसके पास सब कुछ आ गया। समझ आ रहा है? तो यही आपके लाइफ के साथ भी है, यही आपके लाइफ, जब तक आप कंफर्ट जोन में रहोगे, नॉर्मल जैसे जिंदगी आज आपकी जी रहे हो वही आपकी लाइफ चलेगी, अपने माइंड में रख के चलना है आपको। और जैसे ही आप अपने कंफर्ट जोन को क्रॉस कर गए, your life will definitely change, hundred percent है, चेंज होगी। तो अगर आपको कंफर्ट जोन के बाहर जाना है तो भाई थोड़ा उसके लिए आपको अंदर से बिल्डअप भी करना है अपने आप को, otherwise you can not. Buildup जब तक नहीं करोगे, एक माइंड होता है ना, माइंडसेट अपना, उसको चेंज करना पड़ेगा। ये नहीं, आपको सबसे पहली चीज़ है कि आपके माइंड में स्टैब्लिश करना है एक चीज़, या अपना एक गोल सोचना है कि मुझे ये करना है, ठीक है। और ज़िंदगी भर हमको डिपेंड नहीं रहना है अपने पेरेंट्स के ऊपर, उन्होंने आपको बड़ा किया है, खाया पिलाया, एजुकेशन दी है और अभी भी प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। जब तक आप करोगे तब तक वो आपको प्रोवाइड करेंगे, दे विल, ठीक है। मगर ऐसा नहीं है कि ज़िंदगी भर हम उन्हीं के ऊपर डिपेंड रहे, ठीक है। एक ये देखो लाइफ के ना फेजेस होते हैं, दैट्स इट, ठीक है। लाइफ के फेजेस होंगे, अब ये आपके लिए वो कर रहे हैं, कल आपके बच्चे होंगे, आप बड़े होंगे, आपकी लाइफ बनेगी, आपको उनके लिए करना है, ठीक है। So it's all about give and take, ठीक है। आज आप ले रहे हो तो कल आपको देना ही पड़ेगा, तो आपको उसके लिए स्टैब्लिश करना है, अपने आप को बनाना है, ठीक है। जितनी अच्छी एजुकेशन आपके घर वाले प्रोवाइड कर रहे हैं, हो सके तो उतनी या उससे और अच्छी ठीक है, वो प्रोवाइड करोगे आप। ये आपको अपने माइंड में रखना है, ठीक है, क्लियर है। तो ये चीज़ें आपको सोच के पहले दिन से ही चल रही है। मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि भाई बहुत से बच्चे मैंने देखे हैं, हम लोगों ने अपने करियर में बहुत से बच्चों को देख लिया, आते हैं, आता पूरा झुंड है, ठीक है, आता पूरा झुंड है, उसमें से कुछ ऐसे होते हैं जो छोड़ के निकल जाते हैं, ठीक है, और कुछ कुछ क्या बोल रहा हूँ, आधे बोल रहा हूँ, जो छोड़ देते हैं, क्विट कर देते हैं, ठीक है, और कोई स्ट्रगल पे स्ट्रगल करते जा रहे हैं, और कुछ होते हैं जो कंपनी सेक्रेटरी बन जाते हैं। अब आपको ये चूज करना है कि आपको किस कैटेगरी में जाना है, वो आपके ऊपर है। हम लोग अपना काम करेंगे, ठीक है, हम लोग अपना काम पूरे अच्छे से करेंगे। आप कहीं भी पढ़ोगे, ठीक है, कोई भी टीचर होता है वो अपना काम करेगा, वो अपना काम पूरा का पूरा करेगा, उसके अंदर जो भी है सब आपको दे देगा, ठीक है, सब कुछ आपको प्रोवाइड करेगा, अच्छे से पूरी नॉलेज देगा। मगर एक बात बताओ, एग्जाम्स तो आपको करना है, एग्जाम्स तो हम लोग नहीं कर सकते, लिखना तो आपको है, अपने माइंड में फीड तो आपको करनी है ना चीज़ें। हम लोग कॉन्सेप्ट्स बता सकते हैं, हम लोग समझा सकते हैं आपको अच्छे से, पूरा पूरा बता देंगे, मगर ऑब्वियस ही बात है रिटेन आपको करना है, समझना आपको है, लिखना आपको है। ये आपको अपने माइंड में पहले दिन से रखना। मैं पहले दिन से इसलिए बोलता हूँ, पहले दिन मेरी क्लास ऐसे ही मैं करता हूँ जानबूझ के, सो that बच्चे के अंदर एकदम अच्छे से फीड हो जाए कि सर मजाक नहीं करना, ठीक है। हर चीज़ का एक टाइम है, हर चीज़ का। क्लास में आप बैठिए तो पूरा एकदम फोकस रहिए, क्लास के बाहर जाइए, आप जब चिल आउट करें तो कोई दिक्कत नहीं है, मस्ती करिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है उसमें। मगर जब आप कहीं बैठे हो तो पूरे आपका फोकस वहीं पे होना चाहिए, उसके अलावा कहीं नहीं। फोकस हिलेगा आप हिल जाओगे, ठीक है, और आप हिल गए तो आपकी लाइफ ऑब्वियसली बात है वो पूरी डिस्टर्ब होनी ही होनी है। तो ये चीज़ें आपको अपने माइंड में रख के चलनी है। क्लियर है? आता है समझ कि नहीं समझ आता? आता है? दिक्कत तो नहीं है कोई? नहीं है दिक्कत? चलो भाई अब बताओ। चलो अच्छा, अपने टॉपिक पे आते हैं एक बार। अब मैं आपको बता दिया अपने बारे में कि मैं कौन हूं। मैं कौन हूं? माधव पाहवा, ठीक है। मेरा नाम है Madhav Pahwa and I am going to take the subject of jurisprudence, interpretation and general laws executive group 1 का पहला आपका ये सब्जेक्ट है, one of the most important subject और इंटरेस्टिंग भी है। क्लियर है? अब आपका जो इसका मॉड्यूल एंड ऑल है अच्छा खासा मोटा हो चुका है, ये आपको पता होगा, अगर आपने देखा नहीं तो मैं अभी आगे आपको हल्का सा उसके बारे में बता दूंगा, ठीक है। चैप्टर्स आपके जो टॉपिक्स हैं कुछ बढ़ भी गए हैं, अच्छे खासे बढ़ गए हैं, ये आपको आइडिया होगा, नहीं है तो अभी मैं आपको आगे ऐसे थोड़ा सा बता दूंगा। क्लियर है? आता है समझ? अच्छा, एक चीज़ और थोड़ी बेसिक सी है जो मैं अपने जितने भी स्टूडेंट्स उनको मैं बताता हूँ और जो मैंने भी सुना था, मैंने भी करा था कि भाई आप सीएस तो बेटा करने आ गए हो, ठीक है, सीएस तो आप करने आज की डेट में आ गए, क्लियर है, सीएस तो आप करोगे, मगर एक चीज़ जो मैंने भी सुनी थी, मैंने भी समझी थी और मैंने भी करा कि भाई सीएस के साथ एक कॉम्बिनेशन बनता है, किसका बनता है?
एल एल बी का कॉम्बिनेशन एक बनता है, ठीक है। एक सीएस के साथ एक एलएलबी का कॉम्बिनेशन बनता ही है। ऑब्वियस बात है सीएस में आपको अलग अलग स्कोप मिलेंगे, ठीक है, अलग अलग एरियाज में आपको स्कोप मिलते हैं, बहुत से एरियाज हैं जिसमें एक सीएस कंपनी सेक्रेटरी का स्कोप है। पता है आप लोगों को, आप करने आए हो तो ऑब्वियस बात है सीएस की पूरी रिसर्च तो आपने करी ही होगी कि कंपनी सेक्रेटरी क्या क्या कर सकता है, नहीं तो मैं क्यों भाई करूंगा कोई चीज, ऑब्वियस ही बात है। इसके साथ साथ जो एक चीज बोली जाती है कि इसके साथ हमेशा सर एलएलबी का कॉम्बो है जो बहुत अच्छा होता है, जो बोला जाता है। क्यों होता है? क्योंकि आपको पता है सर सीएस जो है कंपनी सेक्रेटरी का जो सिलेबस है, हमारा जो कोर्स है, इट्स ऑल अबाउट लॉ। आपको पता है ये चीज है, इट्स ऑल अबाउट लॉ। अलग अलग लॉज के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। जब हमारा ग्रुप वन हो जाएगा ना, आपको वहीं फील हो जाएगा। या आगे मैं बोला हूँ ना, तीन चार महीने में आपको फील हो जाएगा कि क्या लॉ का लेवल है इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग अलग अलग लॉ को पढ़ेंगे, मगर साथ में अगर हम एलएलबी कर लेते हैं, जब साथ में एलएलबी कर लेते हैं तो लॉ की फील्ड में और माहिर हो जाते हैं, ठीक है, लॉ की फील्ड में। और तो यहाँ के जो एलएलबी के और स्कोप हैं ये भी आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो इसके साथ साथ आपको सर ये भी आपको मिल जाता है। और सही बताऊं, अगर आपने सीएस कर ली, ठीक है, अगर आपने सीएस कर ली है, उसके बाद एलएलबी आपके लिए कुछ नहीं है। मैंने एलएलबी करी थी, मुझे ही पता है, मैं एक एक दिन खाली पढ़ के एग्जाम देता था। क्यों देता, उसके पीछे कारण है, क्योंकि जब मैंने सर सीएस करी है ना, तो मैंने यहां पे जो पढ़ाई करी है, मैंने इतनी अच्छे से पढ़ाई करी थी कि मुझे इस एलएलबी करने में दिक्कत एकदम नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि भाई लॉ क्या है, इट्स ऑल अबाउट इंटरप्रिटेशन, ठीक है, कि पढ़ा कैसे जाता है, कॉन्सेप्ट कैसे निकाले जाते हैं, यही होता है, it's all about interpretation and all. तो जब मुझे पढ़ना आ गया है कि पढ़ा कैसे जाता है, तो मेरे लिए तो लॉ वो कुछ नहीं था। तो मैं क्या करता था कि बहुत से ऐसे आपके सिलेबस में पॉइंट्स यहाँ पे आते हैं ना, टॉपिक्स आते हैं एलएलबी के अंदर जो बहुत से कॉमन होते हैं। और जब हम लोग ये ज्यूरिस्प्रूडेंस का चैप्टर पढ़ेंगे, ज्यूरिस्प्रूडेंस का सब्जेक्ट पढ़ेंगे, तो यहाँ पे अलग अलग लॉज हैं, बहुत से लॉज हैं, एक एक्ट नहीं है, सिर्फ एक एक्ट, जैसे कंपनीज एक्ट, पूरा कंपनी एक ही लॉ है, समझ आता है। तो ये एक नहीं है, यहाँ पे, यहाँ पे अलग अलग है। जितने चैप्टर्स हैं ना, आप मान लेना अलग अलग लॉज हैं, अलग अलग एक्ट्स हैं, ये सम, ये समझ के चलना आप। तो जो भी चैप्टर हम लोग यहाँ पढ़ेंगे ना, वो एक हर एक सब्जेक्ट बन जाता है एलएलबी में जाके। जैसे हम लोग सीपीसी पढ़ेंगे, सीआरपीसी पढ़ेंगे, आईपीसी पढ़ेंगे, ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट पढ़ेंगे, स्पेसिफिक रिलीफ, ये सब अलग अलग एक्ट हैं। अब यहाँ पे जैसे एलएलबी में जाओगे, जो यहाँ पे एक एक चैप्टर पढ़ रहे हो ना, एलएलबी में जाओगे वो एक एक सब्जेक्ट बन जाएगा जाके। तो यहाँ पे हम लोग बेस तैयार करते हैं, ठीक है, और वहां जाके हम लोग फुल फ्लेज उसको देखते हैं। क्लियर है? तो ये चीज आपको मन में रखना है। और आज से आप जब आप ये सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हो तो आज से अपने माइंड में बैठा लेना है कि इस सब्जेक्ट का रोल आपके लाइफ में जो आप सीएस करने जा रहे हो, ये नहीं सोचना खाली लिमिटेड आज तक के लिए, हमेशा इसका रोल कहीं ना कहीं आपका आते रहेगा। आपको मैंने एग्जांपल एक एलएलबी का दे दिया, अगर एलएलबी आप जा करोगे आपका रोल आ जाएगा सीधे सीधे ये। तो अगर आपको बेसिक्स नहीं आते आपको फिर से पढ़ना पड़ेगा। तो अपने आप को देखो, सीएस अगर कर रहे हो तो भाई सीधी सी बात है, ये नहीं एलएलबी करने के लिए आप जाके कोचिंग्स ले रहे हो, पढ़ाइयाँ करने लग गए हो, ऐसा नहीं होता।
क्लियर है? क्योंकि आपको ऐसा बना दिया जाता है पहले से ही कि आपको आता है फिर, और एक सीएस के साथ एलएलबी की डिग्री लेना और सिर्फ एलएलबी होना फर्क है, अच्छा खासा उसमें डिफरेंस है। तो ये आपके ऊपर, इट्स ऑल योर चॉइस, ठीक है, इट्स ऑल योर चॉइस, कोई कंपल्शन नहीं करना जरूरी है। मैं बोल रहा हूँ it's a good combination, that's it, आपके ऊपर है, करना है करिए, नहीं करना है ऑल योर चॉइस, ठीक है, आता है समझ? चलिए अब आपके साथ थोड़ा मैं टॉपिक में बात करता हूं। अब आप सुनो, ये बताओ जरा, आपको पता है क्या ब्रांचेस ऑफ इंडियन गवर्नमेंट? ये पता है आपको इंडियन गवर्नमेंट की हमारी तीन ब्रांचेस होती हैं, क्या आपको उसके बारे में आइडिया है कुछ हल्का फुल्का सा? द आंसर इज यस। क्यों आइडिया है पता है? क्योंकि आपने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा हुआ है, थोड़ा सा पढ़ा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा है, सी एस डबल ई पे पढ़ा हुआ कॉन्स्टिट्यूशन, वहां पे अगर आपने पढ़ा होगा तो वहां पे जहां भी आपने पढ़ा वो उन्होंने बताया जरूर होगा कि सर इंडियन गवर्नमेंट की तीन ब्रांचेस हैं, the one is legislative, the other one is judiciary and the next is executive. अब आप मुझे बताइए, आप लोग बताएंगे, पढ़े आप लोग है ना, ठीक है, आज आप लोग पढ़ाओगे मुझे, मैं तो बाद में पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा, मेरा रोल तो आएगा ही। आप लोग मुझे बताओ अब कि सर ये लेजिस्लेटिव क्या चीज़ है, what is judiciary and what is executive, ये क्या है, ब्रांचेस का काम क्या है, बताओ बताओ, देख रहे हो मुझे, बताओ मुझे ना, मुझे देखो नहीं, मुझे बताओ, मुझे आंसर दो। लेजिस्लेटिव लॉ बनाते हैं, हाँ जी, और बताइए, फॉलो कराता है, जुडिशरी जस्टिस प्रोवाइड करता है, अच्छा, और बताओ, बोलो बोलो। Legislative is the law making body, अच्छा, और यस, बहुत बढ़िया, और बताइए, लागू करवाता है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लेजिस्लेटिव कौन है? Legislatures are the one who makes law. कौन है ये? जो कानून को बनाते हैं। लेजिस्लेटिव बॉडी ऑफ इंडिया कौन है भाई हमारी? लेजिस्लेटिव बॉडी ऑफ इंडिया हमारी कौन सी है? लेजिस्लेटिव बॉडी सेंट्रल लेवल में बताइए कौन है? सेंट्रल लेवल पे कौन है? सेंट्रल लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे, सेंट्रल लेवल समझ आता है, कंट्री के लेवल पर, इंडिया के लेवल पे हमारी लेजिस्लेटिव बॉडी कौन है? कौन कानून बनाता है? पार्लियामेंट। पार्लियामेंट है। सेंट्रल लेवल पे देखिए लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट दो लेवल पे रहेंगे, एक स्टेट पे रहता है, एक सेंट्रल लेवल पे रहेगा। सेंट्रल लेवल पे जो है वो हमारा इंडियन पार्लियामेंट, समझ आता है। लोकसभा राज्यसभा सुना हुआ है, लोकसभा एंड राज्यसभा, ये होते हैं जो कानून को बनाते हैं, ये होते हैं कानून को बनाते हैं, समझ आती है, क्लियर है। कैसे बनाते हैं पता है आपको? एक बिल ड्राफ्ट होता है, बिल पेश करा जाता है पहले लोकसभा में, लोकसभा से अप्रूव अगर हो जाता है तो फिर राज्यसभा में, राज्यसभा से अप्रूव हो जाता है तो फिर प्रेसिडेंट की उसमें कंसेंट चाहिए होती है, समझ आता है। तो एक बिल कन्वर्ट हो जाता है एक्ट के अंदर, समझ आता है, लिखा रहता है ना एक्ट, कंपनीज एक्ट, यही एक्ट होता है।
समझ आता है? जैसे ही पास होगा तो ये सेंट्रल लेवल पे कौन है? पार्लियामेंट। और स्टेट लेवल पे होती कौन है? एसएलए, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। समझ आता है? और कुछ कुछ स्टेट्स है जहां पे लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, हर स्टेट में नहीं है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे जब हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन का चैप्टर करेंगे, बहुत डिटेल में। मगर यहाँ पे आपको जनरल चीज बता रहा हूं खाली। तो लेजिस्लेचर्स कौन है? दी लॉ मेकर्स, यही है। कौन है ये सर? लॉ मेकर्स। ये जो है कानून को बनाते हैं, ये कानून को बनाते हैं। समझ आती है? जुडिशरी कौन है? जुडिशरी आपको समझ आता है, हमारे जुडिशरी समझ आती है आपको। टॉप लेवल सुप्रीम कोर्ट, उसके बाद सर हाई कोर्ट्स, उसके बाद सर डिस्ट्रिक्ट। इसकी भी हायरार्की है, इसकी भी डिवीजन्स हैं बहुत से। ये हम लोग आपकी नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे when I will deal with the topic of court system. मैं पूरा आपको कोर्ट सिस्टम बताऊंगा पहले, ठीक है। उसके बाद हम लोग अपनी बुक उठाएंगे, उसके बाद देखा जाएगा। वो नेक्स्ट क्लास में कोर्ट सिस्टम का हमारी कहानी पूरा जुडिशियल के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो हमारी नेक्स्ट बॉडी इज जुडिशरी। तो भाई कानून बनना किसका, बनाना किसका काम? लेजिस्लेटिव का। जुडिशरी का काम होता है लॉ को क्या करना? इंटरप्रेट करना। क्या करना? लॉ को इंटरप्रिटेशन, उसकी लॉ के इटके लिखा क्या है, बोलना क्या चाह रहा है, समझ आती है। जुडिशरी का काम ये होता है। और एग्जीक्यूटिव का काम क्या होता है? टू इंप्लीमेंट। क्या करना? टू इंप्लीमेंट करना, या तो सर टू एग्जीक्यूट लॉज। कौन से लॉज? जो laws made by the legislature. समझ आ रहा है? क्लियर है? तो लेजिस्लेटिव कानून बनाएगी, ठीक है, और उस कानून को लागू कराना, उस कानून को इंप्लीमेंट करना, एग्जीक्यूट करने का काम किसका है? एग्जीक्यूटिव का है। और जुडिशरी का काम होता है उसको इंटरप्रिटेशन करना। आता है समझ? तो अभी तक जो मैंने बोला, अभी जो बोला, तो इसका मतलब आपको क्या समझ आ रहा है? इसका मतलब आपको क्या समझ आ रहा है कि सर जो कानून बनाने की पावर है, लॉ बनाने की पावर है, वो किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेचर के पास है। आपको ये समझ आ रहा है? ठीक है, सिर्फ और सिर्फ किसके पास है? लेजिस्लेचर के पास है। मगर ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं। अब सुनो, ध्यान से सुनना, थोड़ा अलग सुनो। जो लेजिस्लेटिव बॉडी है, जो लेजिस्लेटिव बॉडी है, ये एक सुप्रीम बॉडी है। कैसी बॉडी है? सुप्रीम बॉडी है टू मेक दी लॉज। ठीक है, ये कौन सी है? सुप्रीम बॉडी। तो ये भी जो बनाती है लेजिस्लेचर, इसको बोलते हैं सुप्रीम लेजिस्लेशन से। ठीक है, क्योंकि सुप्रीम अथॉरिटी ने बनाया है, तो जो लॉ बन रहे हैं उसको बोलते हैं सुप्रीम लेजिस्लेशन से। मगर कभी-कभी ऐसा भी होता है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सर जो कानून है ना, जो कानून है सर, कभी-कभी ये भी बनाती है जुडिशरी भी, और कभी-कभी ऐसा होता है कि एग्जीक्यूटिव भी बनाती है कानून। समझ आ रहा है? कभी-कभी ऐसा भी होता है। This is known as delegated legislation. क्या होता है? इसको बोलते हैं डेलीगेशन। इसका मतलब क्या है? डेलीगेशन का मतलब क्या होता है कि हमारे पास, आप अपना सोच लो कि आपके पास कोई अधिकार है, आपके पास कोई अथॉरिटी है, आपके पास कोई पावर है। जैसे लेजिस्लेचर है, लेजिस्लेचर के पास क्या पावर है कि we are the supreme power, हम लोग के पास क्या सुप्रीम अथॉरिटी है कानून बनाने की। पावर किसके पास है? इसके पास। लॉ मेकर्स हैं ये। मगर जो इनके पास पावर है, ये क्या कर रहे हैं? डेलीगेट करते हैं। क्या करते हैं? अपनी जो अथॉरिटी है वो डेलीगेट कर देते हैं किसको? दूसरी ब्रांचेस को। समझ आ रहा है? तो लेजिस्लेटिव अपनी अथॉरिटी इनको भी ट्रांसफर कर सकता है, तो ये बनाएंगे कानून और इसको भी दे सकता है। और होता है प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो सर होता है, चलता है। समझ आती है? क्लियर है? आता है समझ? अभी जो एग्जीक्यूटिव बॉडी यहाँ पे कौन होता है? जो एग्जीक्यूटिव बॉडी का हेड है ना, उसको बोलते हैं प्रेसिडेंट। एग्जीक्यूटिव बॉडी का जो हेड है उसको बोलते हैं प्रेसिडेंट, उसके बाद vice president and prime minister, और उसके बाद अलग से मिनिस्ट्रीज होती हैं अलग अलग, वो सब होते हैं एग्जीक्यूटिव बॉडी के पार्ट। वो सब किसके पार्ट है? एग्जीक्यूटिव, जो एग्जीक्यूट करते हैं। समझ आता है? गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, मिनिस्ट्रीज, सुना है अलग अलग मिनिस्ट्रीज के बारे में? वो सब कौन है? वो सब एग्जीक्यूटिव है, सब एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट के अंदर आता है। गेटिंग आता है समझ? ठीक है। तो क्या होता है, अभी जर्नल बात क्या करी कि सोल लॉ मेकिंग पावर इसके पास, ये जर्नल है। मगर कभी कभी क्या होता है कि लॉज जो है दूसरी बॉडीज भी बनाती हैं। कब बनाती हैं? जब वो जो पावर डेलीगेट होती है। समझ आती है? तो जो वो कानून बना रही है, कौन? जुडिशरी बना रही है या तो एग्जीक्यूटिव बनाती है, उसको हम लोग बोलते हैं सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन। समझ आ रहा है? या डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, अब कुछ भी बोल दो, ठीक है। जब डेलीगेटेड मतलब पावर दी गई और आपने क्या बनाया? कानून बनाया। समझ आता है? क्लियर है? तो आपके दिमाग में आज की डेट में ये रहना चाहिए, ऐसा नहीं बोलेंगे कि only legislatures can make the laws, only नहीं है। ये मानते हैं सुप्रीम पावर इनके पास है, सुप्रीम अथॉरिटी इन्हीं के पास है, यही बोलेंगे, लॉ मेकर्स यही हैं। मगर ऐसा नहीं होगा कि क्या जुडी, आपके सामने अगर क्वेश्चन आपके कोई पूछता है कि क्या जुडिशरी भी लॉ बना सकती है कानून, तो आंसर इज यस, होते हैं, उनके भी कानून होते हैं। एग्जीक्यूटिव बना सकते हैं, हाँ जी सर होता है। समझ आता है? क्योंकि बेटा कानून क्या है, कानून क्या चीज है, लॉ क्या है, लॉ आप बताओ सर ये लॉ में क्या है? सर एक बात बताओ, जो एक्ट होते हैं अलग अलग, क्या ये कानून है? जो एक्ट्स हैं कानून होते हैं, कंपनीज एक्ट समझ आता है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट आता है समझ, specific relief act, limitation act, ये सब एक्ट्स हैं, क्या है ये लॉज है सब, ठीक है। सर जो रूल्स होते हैं क्या ये कानून है? The answer is yes. Sir जो रेगुलेशंस होती हैं अलग अलग, क्या ये कानून है? The answer is yes. Sir जो गवर्नमेंट के अलग अलग सर्कुलर्स आते रहते हैं, क्या ये कानून है? The answer is yes. Sir government के अलग अलग नोटिफिकेशंस आती रहती हैं, क्या ये भी कानून होते हैं? The answer is yes. Sir president ordinance pass करता है, सुना है इसको? प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस पास करता है, पता है? ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस पास करता है, ये भी एक कानून है। ये सब लॉ है, समझ आ रहा है? चाहे वो बस ये क्या है, अलग अलग फॉर्म में है, एक एक्ट के फॉर्म में है, एक रूल्स के फॉर्म में है, एक रेगुलेशंस में है, कोई बाईलॉज में है, कोई ऑर्डिनेंस में है, कोई नोटिफिकेशन के फॉर्म में है, कोई सर्कुलर्स के फॉर्म में है। ये सब क्या है? ये सब बेटा लॉ है, सब लॉज है। ऐसा नहीं कि लॉ नहीं, सब ये लॉ के क्या है, अलग अलग फॉर्म्स है और सबको आपको फॉलो करना पड़ता है।
समझ आती है? क्लियर है? अब ये ऑर्डिनेंसेस एंड ऑल वैसे तो I will talk in detail जब हम लोग पढ़ेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन में आएगा, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में आएगा। सेक्शन आर्टिकल नंबर 123 के अंदर, आर्टिकल नंबर 123 के अंदर प्रेसिडेंट जो है ऑर्डिनेंस पास करता है। प्रेसिडेंट क्या करता है? ऑर्डिनेंस पास करता है। समझ आता है ऑर्डिनेंस होता क्या है? समझ आती है कुछ हल्का सा? नहीं आता समझ हल्का सा? CSEET में तो था ना कि नहीं था? नहीं था, चलिए ठीक है। तो कुछ नहीं होता है, इमरजेंसी जब आती है ना, इमरजेंसी सिचुएशन होती है, तो वहां पे प्रेसिडेंट क्या करता है? कानून बनाता है, ठीक है। अब इमरजेंसी सिचुएशन कैसी बताऊं हल्का सा, सुनना है, सुनो। इमरजेंसी सिचुएशन कैसी, अब सुनो होता क्या है। जैसे लॉ मेकर्स कौन है, अभी आपको मैंने क्या बताया, लॉ मेकर्स कौन है? पार्लियामेंट्स। पार्लियामेंट जो हमारी लेजिस्लेचर है क्या है, सेंट्रल लेवल का देखा जाए तो कौन है? पार्लियामेंट। बेटा पार्लियामेंट के ना सेशंस होते हैं, पार्लियामेंट के अलग अलग सेशंस होते हैं, एक साल में तीन बार सेशंस होते हैं, ठीक है, एक साल में तीन बार आपके सेशंस होते हैं पार्लियामेंट के। मगर सेशन, एक सेशन के बाद बीच में गैप भी होगा, छुट्टियां भी तो होंगी, समझ आता है। सेशन हुआ, फिर बीच में गैप, फिर सेशन, फिर गैप और फिर सेशन, तीन सेशन होते हैं पूरे साल में। क्लियर है? अब भाई लॉ मेकिंग बॉडी वही है, कानून वही बनाएगी, सेशंस में आती है और कानून बनाते हैं लोकसभा राज्यसभा जब सेशन में होते हैं। मगर कभी ऐसा हो गया कि जब है क्या ब्रेक, समझ आती है, ब्रेक है और कोई लॉ बनाने की जरूरत आन पड़ी, कोई लॉ बनाने की जरूरत आन पड़ी। लॉ क्यों बनता है पता है आपको? वाई वी मेक लॉज, क्यों कानून बनता है, कानून क्यों बनाया जाता है? इन जनरल बात कर रहा हूं, कानून क्यों बनाया जाता है? ऑब्वियस ही बात है सर, लॉ बनता है to control the behaviour of human beings in the society, और इसीलिए कानून तो इसलिए बना रहे हैं, नहीं तो कानून बनाने की जरूरत नहीं है किसी को। समझ आ रही है? कानून जो बनते हैं वो यही है, to control the human behaviour. Society में अगर बेटा प्रॉब्लम आएगी तो आप समझ लेना कानून बनेगा, और अगर सोसाइटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर एकदम सब कुछ स्मूथली रन हो रहा है, बहुत अच्छे से चल रहा है, तो कानून बनाने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। समझ आता है? तो कानून बनाने के पीछे कारण है, why we make laws, why the department, why the government make laws, उसके पीछे है कारण, ठीक है। तो उसके बाद भी मैं आता हूं आगे। मैं हुआ क्या, एक कहानी एक सुन लो एक तरह से, कि सेशन चल रहे थे, सेशन वहां पे बंद हुआ, बीच में ब्रेक आया, मगर सोसाइटी में कोई ऐसी प्रॉब्लम आई जिसके लिए कानून बनाना एकदम इमरजेंसी में पड़ गया कि भाई कानून बनाना जरूरी है, ठीक है, कानून बनाना जरूरी, नहीं तो दिक्कत बढ़ जाएगी। समझ आती है? तो उस केस में क्या होता है, उस केस में जो प्रेसिडेंट है वो एक पास करता है ऑर्डिनेंस। क्या पास करता है?
ऑर्डिनेंस पास करता है। क्लियर है? और वही जो ऑर्डिनेंस पास कर देता है उसको हम लोग मानते हैं कानून। वही हमारा एक कानून। जो इमरजेंसी हो गई ना, इमरजेंसी में जो पास करता है उसको बोलते हैं हम लोग एक ऑर्डिनेंस। जब आपका जो सेशन, ये पार्लियामेंट अपने सेशंस में नहीं है तो उसमें ये पास करता है, एक लॉ पास करता है, उसको हम लोग बोलते हैं ऑर्डिनेंस। किस लिए? सो दैट कंट्रोल हो जाए सोसाइटी में सब कुछ, ठीक है। और ये ऑर्डिनेंस जो होता है नहीं परमानेंट नहीं होता। इस ऑर्डिनेंस को क्या करा जाता है, जब पार्लियामेंट फिर से सेशन में जब आएगी ना, पार्लियामेंट सेशन में आएगी तो इस ऑर्डिनेंस को क्या करा जाता है, प्लेस किया जाता है। कहां पे? प्रेसिडेंट के अंदर, वो पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में प्लेस किया जाता है। और फिर उन लोग उसको देख के चाहे तो अप्रूव कर दे और चाहे तो हटा दे। समझ आता है? अप्रूव कर देंगे क्या बन जाएगा, परमानेंट लॉ बन जाएगा। समझ आता है? एक्ट बन जाता है। समझ आती है? क्लियर है? तो भाई एक बात बताओ, मैंने आपको क्या बोला कि सर जो ये ऑर्डिनेंस पास हुआ, जो प्रेसिडेंट ने किया, ये कानून है कि नहीं है? जब तक सेशन नहीं चल आया तब तक तो कानून है, फॉलो तो करना पड़ेगा। तभी मैंने बोला ऑर्डिनेंस भी एक क्या है, लॉ है। समझ आ रहा है? ऑर्डिनेंस भी क्या है, लॉ है। कौन पास कर रहा है? अभी तो आप बोल रहे थे सर लेजिस्लेचर के पास खाली पावर होती है लॉ की। आ रहा है समझ? अभी क्या बोल रहा था मैं कि सर लॉ कौन बनाता है, लॉ मेकर्स, लेजिस्लेचर। अभी किसने ऑर्डिनेंस दे दिया? प्रेसिडेंट। कौन है सर? ये तो यहाँ का है, एग्जीक्यूटिव का है, कैसे बना दिया भाई? आ रहा समझ? ये पॉइंट है, गेटिंग? तो सुनो एग्जीक्यूटिव, ठीक है। अब सुनो एक और आपको एग्जांपल देता हूं। कंपनीज एक्ट 2013, कंपनीज एक्ट 2013 है, किसने बनाया है सर? पार्लियामेंट ने पास किया। किसने बनाया है? पार्लियामेंट पास किया। मगर बेटा कंपनीज एक्ट के साथ कंपनीज के रूल्स भी हैं, पता है आपको? कंपनीज एक्ट के साथ कंपनीज एक्ट रूल्स भी हैं बेटा। जो ये रूल्स है ना, ये पार्लियामेंट ने नहीं बनाए हैं। ये जो रूल्स हैं ये पार्लियामेंट ने नहीं बनाए हैं। ये जो रूल्स हैं इसको बनाया गया है किसने? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को ने बनाया है। और सर मिनिस्ट्रीज कहां पे आती हैं सर? मिनिस्ट्रीज आती हैं ये एग्जीक्यूटिव्स में। अलग अलग जो मिनिस्ट्रीज है कहां है? एग्जीक्यूटिव। तो भाई क्या हुआ, लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट ने जो लेजिस्लेचर बॉडी है इसने अपनी पावर क्या करी, डेलीगेट करी किसको? एग्जीक्यूटिव में। किसको? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को, कि भाई साहब जितने भी आपको रूल्स बनाने हैं, इस ये लॉ हमने बना दिया है, मेन कंपनीज एक्ट हमने बना दिया, अब इसके रिगार्डिंग जो भी रूल्स बनाने हैं उसकी पावर हम देते हैं आपको। समझ आता है? क्लियर है? उनको दिया क्योंकि भाई मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स है, वहां पे ऐसे लोग होंगे जिनको नॉलेज और अच्छी होगी उस मैटर से रिलेटेड, तो आपको दे दी पावर, अब आप बनाइए। तो उन्होंने क्या बनाया? कंपनीज एक्ट के रूल्स बनाए। क्या बनाए? रूल्स। और रूल्स को फॉलो करते हैं? आंसर इज यस। रूल्स को कंप्लाई करते हो आप? क्यों करते हो? क्योंकि सर वो कानून है। समझ आया? तो एग्जीक्यूटिव बना रही है अलग अलग। ऐसे ही फेमा आपका है, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, ठीक है, फेमा, समझ आता है? उसमें भी रेगुलेशंस बनती हैं। उसमें क्या बनती हैं आपकी? रेगुलेशंस बनाते हैं, ठीक है। आरबीआई आपकी रेगुलेशंस अलग अलग बनाता है।
समझ आती है? स्टॉक मार्केट्स है, स्टॉक मार्केट्स के लॉज होते हैं, सेबी लॉज एंड ऑल है, समझ आता है, क्लियर है। तो उसमें क्या होता है, लॉ तो बनाया किसने, पार्लियामेंट ने, एक्ट तो उसने बनाया, सेबी एक्ट, सेबी एक्ट किसने बनाया, पार्लियामेंट ने बनाया। मगर सेबी से रिलेटेड जो रेगुलेशंस हैं कौन बना रहा है, वो सेबी बनाता है, stock exchange board of India. समझ आता है, वो कौन बनाता है, सेबी बना रहा है। सेबी कौन है सर, एग्जीक्यूटिव है, वो एग्जीक्यूटिव का काम है सबका। आ रहा है समझ, क्लियर है, समझ आता है। तो रेगुलेशंस, रूल्स, ऑर्डिनेंस आपको सब समझ आ गई, कौन बना रहा है, एग्जीक्यूटिव। अब जुडिशरी की बात करो, जुडिशरी सर, जुडिशरी कैसे, जुडिशरी कैसे, अब आपको बताऊं, अलग अलग हाई कोर्ट्स हैं, अलग अलग हाई कोर्ट्स हैं। आज की डेट में कितने हाई कोर्ट है हमारे पास, आज की डेट में कितने हाई कोर्ट है मेरे पास, वैसे तो मैं सब बताऊंगा अगली क्लास में, आप बताओ, वैसे आपसे पूछ रहा हूं इन जनरल, कितने हाई कोर्ट्स हैं आज की डेट में। आज की डेट में देयर आर 25 हाई कोर्ट्स। आज की डेट में 25 हाई कोर्ट है हमारे भारत में, ठीक है, 25 हाई कोर्ट। अब क्या है, हाई कोर्ट्स के ना अलग अलग हाई कोर्ट्स हैं, वो अपने ना रूल्स बनाते हैं, समझ आता है। अलग अलग हाई कोर्ट्स के पास पावर दी गई है, कौन पावर दे रहा है, लेजिस्लेटिव पावर देता है कि आप अपने लिए अपने खुद के रूल्स बना सकते हो टू फॉलो दी प्रोसीजर। एक प्रोसीजर फॉलो करने के लिए आप अपने हाई कोर्ट के रूल्स खुद बना सकते हो, ठीक है, समझ आती। और वही जो रूल्स है, जो उनकी जुरिस्डिक्शन होती है, जो उनके अंडर कोर्ट आते हैं, वो सब के ऊपर रूल्स अप्लाई हो जाता है। सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स खुद बना सकता है, किस लिए, टू सिंप्लीफाई दी प्रोसीजर, समझ आती है। वैसे जो प्रोसीजर है ऑल है, किसने बनाया है, लेजिस्लेचर ने बताया, मगर क्या पावर दे दी कि आप अपने रूल्स एंड ऑल बना सकते हो। तो बेटा जो रूल्स बन रहे हो क्या लॉ है, फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, समझ आती है। तो आज की डेट में आपके मन में अब ये चीज क्लियर होगी, ये नहीं बोलोगे कि सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेचर बना सकता, ऐसा नहीं है। समझ आ रहा है, लेजिस्लेचर भी बना सकता, मानते हैं सुप्रीम अथॉरिटी है, समझ आ रहा है। सुप्रीम अथॉरिटी मेन पावर इसी के पास है। अगर ये पावर ना दे तो क्या बना पाएंगे इन लोग, पावर ना दे तो बना पाएंगे? The answer is no. Supreme तो यही है, समझ आ रहा है, मगर बनते हैं और हमारे सामने एग्जाम्पल्स ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं आज की डेट में। आता है समझ, क्लियर है, कोई दिक्कत? तो आज के बाद आपके मन में ये पॉइंट नहीं आना चाहिए कि ऐसा कि लॉ और कोई नहीं बना सकता, खाली यही बना सकते हैं अगर पावर उनके पास है। और एग्जाम्पल्स आपके सामने ऑलरेडी दे दिए। अब सुनो, मैं आपके वो बात कर रहा, किसकी बात कर रहा था अभी, इसकी सोसाइटी एंड ऑल की बात कर रहा था, ठीक है। अब भाई हम लोग कौन है, हम लोग we the people, we the human beings always want to live in a peaceful society, चाहते हैं हम लोग। हम लोग कौन है सर, हम लोग एक ह्यूमन बीइंग है, कोई भी इंसान ले लो, ठीक है, आप हो, मैं हूं, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी हो, वी द ह्यूमन बींग्स क्या चाहते हैं, वांट्स क्या, to live in a peaceful society sir, peaceful एकदम रहना चाहते हैं। हम लोग नहीं चाहते कि भाई अलग जगह मारपीट दंगे फसाद जैसा हो, हम लोग को नहीं चाहिए सब। हम लोग क्या चाहिए कि हम लोग just want to live in a peaceful society. चाहते हो कि नहीं चाहते हो बता दो पहले, चाहते हो? अच्छा, मगर हो पाता है ऐसा? द आंसर इज नो, हो नहीं पाता। मगर चाहते हम लोग सब कुछ मगर हो नहीं पाता। आप सोचो, एक एग्जाम्पल देता हूं, रिलेट कर सकते हो आप लोग। एक मिस्टर एक्स है, ठीक है, एक कौन है, मिस्टर एक्स एक है, ठीक है। मिस्टर एक्स का एक घर है दिल्ली में, उनका घर है। होता क्या है कि भाई उनके जो जितने बच्चे हैं ना सब बाहर फॉरेन में सेटल्ड हैं एक तरह से, ठीक है, शादी ब्याह करके वो एकदम वहाँ पे वहीं पे सेटल है, वहीं पे जॉब कर रहे हैं बढ़िया से। और मिस्टर एक्स अकेले हैं, ऑल अलोन, ठीक है, उनकी वाइफ की डेथ हो चुकी है, वही इज ऑल अलोन। बड़ा सा बंगला है उनका अच्छा खासा, क्लियर है। वो सोचते हैं कि भाई काम करता हूँ, मैं भी अपने बच्चों के पास जाके घूम फिर आता हूँ, क्या करूंगा यहाँ पे घर बैठ के। वो चले जाते हैं बाहर, क्लियर है, वो चले जाते हैं अपने बच्चों के पास घूमने फिरने। आते हैं वहां से एक साल बाद, कोई दिक्कत नहीं, घर में ताला लगाया और एक साल बाद आते हैं। जैसे ही घर में आते हैं वापस तो देखते हैं क्या, घर में देखते हैं कि भाई मिस्टर वाई आराम से घर में सोफे में बैठा हुआ अंदर, हाँ, और देखते हैं कि भाई अपनी गाड़ियां भी उनकी पार्किंग एंड ऑल है, गार्डन है, वहां पे मिस्टर वाई ने अपनी गाड़ी भी पार्क करी हुई है, समझ आ रहा है, गाड़ी पार्क करी हुई है, और घर के अंदर आराम से वो बैठा है, उसकी बीवी बच्चे आराम से घर में बैठे हैं। दिक्कत हो रही है कुछ मिस्टर एक्स को? मिस्टर एक्स को कोई प्रॉब्लम होगी? आप अपने आप को एज्यूम कर लो, अपने आप को मान लो, सोच लो ऐसा कि आपके साथ ऐसा हुआ, प्रॉब्लम होगी? बताइए। The answer is yes, the answer is yes, definitely sir, problem होनी ही होनी है। आता है समझ? इसको बोलते हैं ट्रेसपासिंग। इसको क्या बोला जाता है? ट्रेसपासिंग। इसको बोला जाता है ट्रेसपासिंग। तो भाई एक बात बताओ, एक बात बताओ, ट्रेसपासिंग हो गई यहां पे, तो भाई मिस्टर जो एक्स हैं और एक और है मिस्टर वाई है, मिस्टर एक्स का क्या कोई अधिकार होगा? क्या इनके कुछ राइट्स होंगे? क्या इनको कुछ अधिकार मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? जब ये एक्ट हो गया, जो ट्रेसपासिंग हो गई, तो इनके कुछ ना कुछ अधिकार होंगे, ठीक है। और सर मिस्टर वाई की कुछ ना कुछ लाइबिलिटीज होंगी कि नहीं होंगी? बताइए। मिस्टर एक्स के कुछ राइट्स होंगे या मिस्टर एक्स की लाइबिलिटीज कुछ ना कुछ होंगी कि नहीं होंगी? द आंसर इज ऑब्वियस बात है, इनके कुछ ना कुछ rights and liabilities will be there. ये राइट्स एंड लाइबिलिटीज इनकी क्या है, कौन बताएगा? कौन बताएगा? गलत हुआ, हुआ गलत आपके सामने आया, हम लोग एग्जाम्पल सीधे दिख रहा है कि गलत सर हुआ। हाँ, अब आप बोलोगे सर नहीं उसके साथ गलत हुआ है, हमारा ये अधिकार होना चाहिए, उसके साथ ऐसा होना चाहिए, ऑब्वियस बात है लगेगा, हाँ लगेगा। कौन बताएगा आपको? कैसे पता चलेगा कि भाई हमारे क्या राइट्स हैं, हमारी क्या ड्यूटीज हैं, हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, हमारी क्या ऑब्लिगेशंस हैं, हमारी क्या लाइबिलिटीज हैं? समझ आता है? ये कहां से पता चलता है? ये सब बताता है एक लॉ, ये बताता है कानून।
समझ आ रहा है? जब भी कोई गलत चीज होती है, कुछ भी गलत हुआ आपके साथ, तो उसके लिए ऑब्वियस सी बात है कोई ना कोई कानून या तो बना हुआ है या तो ऑलरेडी बना हुआ है, एग्जिस्ट कर रहा है। और इन केस अगर लॉ नहीं है किसी चीज के लिए विच इज नॉट राइट, ठीक है, which is not as per the society, for the smooth running of society, अगर कुछ ऐसा नहीं है तो सर हंड्रेड परसेंट उसकी लॉ बनेगा। लॉ तभी बनेगा सोसाइटी में जब प्रॉब्लम आएगी, अदरवाइज लॉ बनाने की जरूरत नहीं है। गेटिंग? आप गलत करेंगे कानून बन जाएगा, आप गलत नहीं करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, स्मूथ चलेगा सब कुछ। मगर जैसे ही सोसाइटी में प्रॉब्लम्स आती हैं तो वैसे ही बेटा क्या होता है, लॉ बनना तैयार आ जाता है। समझ आती है? तो लॉ किस लिए होता है? For the proper existence of the society, for the proper existence किसका? Of the society. The law should tell you क्या क्या, your rights, your duties, your liabilities, your obligations, your responsibilities, remedies की क्या आपको रेमेडी मिलेगी, ये सब लॉ को बताना पड़ता। किस लिए? For the smooth and proper running of the society. Otherwise नहीं चल पाएगा काम, क्योंकि सोसाइटी जो है ना, इन एवरी सोसाइटी कहीं भी ले लो, दो तरह के लोग हैं, एक अच्छे और एक बुरे, जिसको बोलते हैं जस्ट एंड अनजस्ट। ठीक है, कोई फेयर होते हैं, कोई अनफेयर होता है। समझ आता है? हर तरीके के आपको सोसाइटी में लोग मिलेंगे, दोनों तरीके के मिलेंगे। गेटिंग? समझ आता है कि नहीं आता है? एक ऐसे होंगे जो लॉ को फॉलो करते हैं, जो ओबे करते हैं, ठीक है, मानते हैं कानूनों को, और एक ऐसे होंगे जो लॉ को नहीं मानते। जो लॉ को मान रहे हैं कोई दिक्कत ही नहीं है, अब जो बेटा नहीं मान रहे हैं दिक्कत वहां से आती है। समझ आती है दिक्कत? क्योंकि कोई उन्हें जिद्दी होता है, कोई कोई जिद्दी भी तो होते हैं, हम क्यों माने भाई, हम लोग लॉ को नहीं मान सकते भाई, हम लोग लॉ को नहीं मानेंगे, तो फिर भाई उन्हीं के लिए दिक्कत होती है। लॉ फिर बोलता है कि कोई दिक्कत नहीं, हम आपको मनवाएंगे। आता है समझ? तो वहां फिर ये दिक्कतें आ जाती हैं। सुनो, अब आपको एक और चीज बताता हूँ। लॉ के साथ आपने देखा होगा कि जैसे कानून होते हैं तो सर सजाएं भी होती हैं कुछ ना कुछ, समझ आती है? पनिशमेंट्स होती हैं क्या? पनिशमेंट्स एंड ऑल होता है? क्यों होता है पनिशमेंट्स? क्यों पनिशमेंट्स क्यों दे रहे हैं? सो that आप लॉ को फॉलो करो। सो आप लॉ को फॉलो करो तभी होती है सजाएं, अदरवाइज शौक थोड़ी है कि आपको सजा दे, कोई मतलब नहीं है। क्यों? टू क्रिएट अ फियर। समझ आ रहा है किस लिए होता है? सो that आप गलत ना करो, इसलिए होती हैं पनिशमेंट्स। अब आप सुनो, अगर आपकी कोई सजा है, ठीक है, पनिशमेंट अगर मैं बोलूं, अगर बहुत वो क्या है, कम है। एग्जाम्पल देते हैं, नॉर्मल से एग्जाम्पल ले लो आप, कि आपने देखा होगा जैसे आपका ये है रेड लाइट, ठीक है, रेड लाइट अगर मैं बोलता हूं कि भाई मोटर व्हीकल एक्ट है, ठीक है, मानते हैं, प्रेज्यूम करेंगे, ठीक है, कि मोटर व्हीकल एक्ट है और उसमें लिखा हुआ है one should not jump the red light. क्या लिखा हुआ है? One should not jump the, पहले इसको लेस को हटा के मैं करता हूं नो, ठीक है, पनिशमेंट यहां पे कुछ नहीं है, one should not the jump the red light, बस ये लिखा हुआ है, दैट्स इट, सिर्फ ये लिखा और कुछ नहीं लिखा है। रेड लाइट को जंप नहीं करना, कानून है मोटर व्हीकल एक्ट और वहां पे लिखा है one should not jump the red light. आप बताओ कितने लोग फॉलो करोगे? सही सही बताना, कुछ नहीं लिखा और खाली बस ये लिखा है one should not jump the red light, that's it, और कुछ नहीं लिखा। फॉलो करोगे? एक का हाथ भी ऊपर नहीं आएगा। करोगे फॉलो? क्यों फॉलो करें, किस लिए फॉलो करेंगे भाई? आपने लिख दिया, हमारा तो काम क्या है, नॉट टू ओबे, हम तो जिद्दी हैं, हम तो मानेंगे नहीं। हाँ, आप बोल रहे हो ना कि वन शुड नॉट, आपने लॉ लिखा, आप बोल रहे हो, हम तो मानेंगे नहीं, हम जिद्दी। समझ आता है? कोई फॉलो करेगा? The answer is no, the answer is no. चलो भाई, लॉ में चेंजेस आते हैं, लॉ में चेंज हुआ, मान रहे आगे का लॉ में क्या हुआ, अब देखने लगा सरकार को कि भाई कोई फॉलो कर ही नहीं रहा। लॉ में चेंजेस हुए और लॉ में जब चेंजेस हुए सर, यहाँ पे थोड़ी एक पनिशमेंट आई और लो लिख देता हूँ, थोड़ी एक पनिशमेंट बनाई इन्होंने, लो मैं बोल देता हूँ, इन्होंने करा क्या लिखा वहां पे, सौ रुपए का क्या लिख दिया, फाइन है, सौ रुपए का चालान कट गया है, ठीक है, कि अगर आपने रेड लाइट जंप नहीं करनी है पहली बात तो, और अगर आपने जंप करी सौ रुपए का फाइन है, ठीक है। लॉ में चेंजेस आए, लिख दिए। कितने लोग फॉलो करोगे, कितने फॉलो करोगे? एक दो हो जाएगा, पांच परसेंट दस परसेंट लोग आ जाएंगे भाई सौ रुपए नहीं देना, ठीक है। मगर उसके बाद भी कहानी नहीं बन रही है कि भाई पांच दस परसेंट से क्या हो गया, क्योंकि मकसद क्या है, लॉ मेकर का मकसद क्या है कि सब फॉलो करें। मकसद क्या है, सबको फॉलो कराना है, एक दो से काम नहीं बनेगा, एक दो परसेंट पांच परसेंट दस परसेंट से काम नहीं बनेगा। क्या करना है, सबको फॉलो कराना है। तो उसने क्या करा, थोड़ी पनिशमेंट क्या कर दी और हाई कर दी, और हाई करके सर कर दिया यहां पे एक हजार। कितना कर दिया, एक हजार कर दिया। मैं ज्यूम कर रहा हूं सब कुछ, ठीक है, कहानी बता रहा हूं। अब बताओ कितने लोग फॉलो करोगे, कितने लोग करोगे? अब तो मैं भी करूंगा, ठीक है, अब तो मैं भी करूंगा। समझ आ रहा है कि हजार रुपए का फाइन है, जहां पे आपका रेट पांच दस परसेंट ट्वेंटी परसेंट था फॉलो करने वाले, आज वो अगर देखा जाए तो कम से कम नाइन्टी परसेंट तो या एटी परसेंट तो वो पहुंच जाएगा तुरंत। समझ आ रही है, समझ आ रही है? एक और चीज ले लो, अभी भी दिखा कि अभी भी समझ नहीं आ रहा लोगों को, इसको कर दो और थोड़ा सीवियर कर दो, और सीवियर में डाल दी उन्होंने, अगर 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 बोल रहा हूं, ठीक है, डाल दी जेल, जेल में डाल दी जेल कि भैया करा तो छह महीने की क्या है जेल।
अब, अब सब फॉलो करेंगे बेटा, अब हर एक बंदा फॉलो करेगा, शायद ही मुश्किल से एक परसेंट दो परसेंट बच जाए, मगर फॉलो अब सबके सब करेंगे। आ रहा है समझ? कहानी समझ आ रही है? बोलना क्या चाह रहा है कि जब तक डर नहीं रहता इंसान के अंदर ना, और डर के, ये डर ही तो है, ये पनिशमेंट्स क्या है, ये डर क्रिएट करा जा रहा है। सरकार को पैसा नहीं चाहिए, गवर्नमेंट पैसा नहीं मांग रही आपसे, गवर्नमेंट को पैसे की कमी नहीं है, गवर्नमेंट को पैसा नहीं, आपको लगता नहीं कि चालान ले रही पैसा आप कमा रहे हैं, उनको पैसा नहीं चाहिए। दे जस्ट वांट कि आप कानून को फॉलो करिए, क्योंकि भाई आप फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आपकी वजह से सोसाइटी में दिक्कत आ रही है। आप रेड लाइट्स फॉलो नहीं करेंगे दिक्कत होगी, रैश ड्राइविंग एंड ऑल करेंगे तो क्या होगा, किसी की जान जा सकती है उसमें। समझ आ रही है? एक्सीडेंट्स हो सकते हैं, सोसाइटी में प्रॉब्लम आ जाएगी, ट्रैफिक लग सकता है। समझ आ रहा है? तो उनको ये सब पता है। क्यों? क्योंकि आप फॉलो नहीं कर रहे। वो चाह रहे कि आपको फॉलो करवाया जाए, पैसे से कोई मतलब नहीं, पैसा तो एक मोड है आपके अंदर डर क्रिएट करने का। हम लोगों को लगता है कि गवर्नमेंट तो पैसा वसूल कर रही है, तो आंसर इज नो, ये गलत चीज है, ये गलत थॉट है। वो क्यों कर रही है? वो डर क्रिएट कर रही है आपके अंदर एक। तभी आज की डेट में जो चलान्स हैं बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। दस दस drink and driving, the challan is ten thousand rupees. आज की डेट में दस हजार रुपए का चलान है। समझ आ रहा है? कैसे? पहले नहीं था, पहले कम था। पहले आप देखो तो सौ रुपए चलान थे आपके रेड लाइट्स के, आज की डेट में पांच सौ बढ़ गए, पांच सौ हो गए। समझ आ रही? कोई हजार है, कोई दो हजार है, रेट आज की डेट में ये है। समझ आ रहा है? क्यों? क्योंकि फॉलो कोई कर ही नहीं रहता, इसलिए हो रहा है ये चीज। समझ आए? ठीक है। देखो आपको बताऊं चीज, अब जैसे आपको एग्जाम्पल देता हूं, अलग अलग देखो सजाएं हैं, अलग अलग सजाएं हैं। जैसे छह महीने की सजा हो गई, मैं बोलता हूं बढ़ाई और एक कर दी क्या, वन ईयर हो सकता है, तीन साल, छह साल, जो छह से हटाता हूं मैं, सात साल, चौदह साल, ये सब क्या है, अलग अलग आपकी जेल की सजाएं हैं, ये अलग अलग सजा है। और मैं बोलता हूं और सीवियर कर दो, और सीवियर कर दो सर, लाइफ इंप्रिजनमेंट, ठीक है, और सीवियर कर दो, डेथ पेनल्टी, इससे ऊपर तो कुछ नहीं, डेथ पेनल्टी। समझ आ रही है बेटा? ये जो सब सजाएं हैं, ये जितनी भी सजाएं हैं एक साल की, कहीं कहीं आप देखो बहुत से ऑफेंसेस हैं जहां पे लिखा है एक साल, जहां पे लिखा है तीन साल, जहां पे लिखा है सात साल, जहां लिखा है दस साल, जहां लिखा है चौदह साल, जहां लिखा है भाई आपका उम्र कैद, और कहीं कहीं ऐसा भी लिखा हुआ है डेथ पेनल्टी। बेटा ये जो भी आपकी पनिशमेंट्स हैं, जितनी भी सजाएं, कोई भी पनिशमेंट ले लो, फाइन्स का रेट कहीं सौ, कहीं हजार, कहीं जितना भी, जितनी भी सजाएं हैं, समझ आती है क्यों कहीं कम है और क्यों कहीं ज्यादा है, अलग अलग, कहीं कम, कहीं कहीं कम है और कहीं कहीं ज्यादा। It all depends upon the gravity of the offence, कि ऑफेंस जो है, जो गलत चीज कर रहे हो आप, वो कितना ग्रेव इन नेचर है, कितना सीरियस इन नेचर है।
समझ आ रहा है? जितना सीरियस कम होगा, जितना नॉर्मल सा होगा, उतना सजा उसकी कम होगी। और जितना एकदम हीनियस क्राइम, एकदम ग्रेवियस नेचर होगा, एकदम सीरियस होगा, वो हमेशा उसका ज्यादा होगा। तो बेटा ये जितनी भी सजाएं होती हैं, जितनी भी पनिशमेंट्स हैं अलग अलग, ठीक है, जितनी पनिशमेंट्स हैं, इट ऑल डिपेंड्स किस पे, on the gravity of the offence, on the gravity, ठीक है, कि कैसा वो है उसके हिसाब से सजा होती है। अदरवाइज देखो ना, आपको एग्जांपल दिया ड्रिंक, देखो आपको क्या बोला मैंने, रेड लाइट जंपिंग पांच सौ रुपए, ड्रिंक एंड ड्राइविंग दस हजार रुपए। क्यों? रेड लाइट जंप है कोई दिक्कत नहीं होगी, मगर सर ड्रिंक एंड ड्राइव है तो बहुत दिक्कत हो सकती है। समझ आ रहा है? क्लियर है? तो क्यों सर? ग्रेविटी, ऑफेंस की सीरियसनेस देख के करा जाता है। क्लियर है? आपको बताऊं 2017-2018 की बात बता रहा हूं, उस समय ना रेप केसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए थे। 2017-2018 का रेप केसेस बहुत बड़ा, आपने कथुआ रेप केस सुना होगा, अगर आपने सुना हो, कथुआ है जम्मू की जो प्लेस है एक, वहां पे कथुआ रेप का है। और रेप किसके साथ? विद अ माइनर्स रेप के। और क्या हुआ, within a period span of one month कम से कम चार से पांच रेप हो गए अलग अलग जगह पे, ठीक है, अलग अलग सिटीज, मतलब इंडिया में अलग अलग जगह रेप्स होने लग गए बहुत ज्यादा। ये सत्रह अठारह की बात है, क्लियर है? ऐसा कुछ है, मुझे एग्जैक्ट ईयर याद नहीं, बस ऐसा ही कुछ है, इतना मुझे पता है। तो हुआ क्या, रेप्स बहुत ज्यादा बढ़ गए, मगर हुआ क्या कि जितना भी हुआ, ये नहीं रेप बढ़ रहा है, रेप दिक्कत ये आई कि जो रेप हो रहे हैं वो किसके साथ हो रहे हैं, छोटे माइनर भी कौन से, लेस देन ट्वेल्व ईयर्स। ये कहानी वहां पे, कोई आठ साल, कोई दस साल, ग्यारह साल, ये कहानी है पूरी। और ये सब आप न्यूज में देख लेना, तो आपको मिल जाएगा आराम से, सब कुछ वहां पे है, गूगल में आप सर्च करना, सब कुछ पूरी कहानी वहां पे अंदर है। क्लियर है? बढ़ने लग गया, दिक्कत आने लग गई, समझ आ रहा है? अब क्या लगा सरकार को कि इन लोग तो भाई रुकने का नाम नहीं ले रहे, समझ आ रहा है, इनको रुकने का नाम नहीं। क्यों दिक्कत हो रही थी? क्योंकि जो बेटा रेप केसेस था ना, रेप केसेस के केस में क्या था, जो सजा थी, सजा का लेवल बहुत हाई नहीं था, और sir death penalty and all कुछ नहीं था वहां पे। समझ आ रहा है? तो बंदा कोई दिक्कत नहीं थी। सरकार ने क्या किया, सरकार ने क्या करा, ऑर्डिनेंस पास कराया, उसमें सेशन में नहीं था पार्लियामेंट आपका, ऑर्डिनेंस पास किया और क्या करा कि अगर बारह साल की बच्चियों के साथ आप रेप करते हैं तो उस केस में जेल तो थी, जेल का टर्म बढ़ा दिया, जेल का क्या करा, जेल का टर्म जस्ट डबल कर दिया और साथ में लिख दिया प्लस डेथ पेनल्टी। समझ आया क्या लिख दिया, प्लस डेथ पेनल्टी। क्यों करा, आप खुद सोचो क्यों कर रहा है, ज्यादा पड़ रहा है, कंट्रोल करना जरूरी पड़ गया था। और देखो अब सुनो, डेथ पेनल्टी जो बड़ा है वो बारह साल के कम वाले के लिए है, ऊपर जाएंगे वहां पे डेथ पेनल्टी नहीं है, ऊपर जाते हैं तो वहां पे डेथ पेनल्टी है एंड ऑल नहीं है। अब सुनो, बारह साल के नीचे देखा, बारह साल के नहीं देखा कि उसको देखा गया ये जो क्राइम है ना बहुत सीरियस इन नेचर है। समझ आ रहा है? यहाँ पे बच्चे की बचने की एकदम उम्मीद कम होती है, तो बहुत ज्यादा ग्रेवियस इन नेचर है, सीरियस है। ऊपर वाला है वहां पे भी सजा अच्छी खासी है, वहां भी अच्छी खासी सजा, वहां पर डेथ पेनल्टी एंड ऑल नहीं दिया, वो हल्का सा इससे कंपेयर किया जाए तो थोड़ा कम सीरियस, तो वहां पे क्या कर दिया, बीस साल सजा ऐसे कर दो, और यहाँ पे क्या कर दिया, डेथ इंक्लूड कर दी। समझ आ रहा है? तो जितना सीरियस होगा, जितना ग्रेव होगा आपका कोई भी क्राइम एंड ऑल, वहां पे पनिशमेंट उसकी हमेशा ज्यादा रहेगी। समझ आता है? तो जो भी सजाएं हैं it's all depends, all depends किस पे, ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस। समझ आता है? सजा देने का शौक नहीं है। समझ आ रही है? आपको फांसी पे लटकाना, आपको उम्र कैद देना, जेल में बंद कर देना, उनको शौक नहीं है। They just want peace and harmony in the society, that's it. आप पीस मेंटेन करके चलिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। समझ आ रहा है? आप किसी को मारेंगे, पीटेंगे, चोरी डकैती ये सब करोगे तो गलत है ना, आप हार्म पहुंचा रहे हो दूसरे को, नुकसान पहुंचा रहे हो। आप दूसरे को नुकसान पहुंचाओ कोई दिक्कत नहीं है, सरकार आपको पहुंचाएगी, कानून फिर आपको नुकसान पहुंचाएगा। समझ आता है? तो अलग अलग ऑफेंसेस, अलग अलग उसके क्या हैं, ये आपके चीजें हैं, ठीक है। ये हम लोग बहुत सी चीजें देखो देखेंगे, ठीक है। ये आपको जितनी भी चीजें बता रहा हूँ ना, ऑफेंस क्या होता है, ये सब, ये सब मैं बहुत चीजें आपको डिटेल में बताऊंगा। क्लियर हम लोग करेंगे जब हम लोग उसमें आएंगे, जब पढ़ेंगे अपना चैप्टर्स पढ़ेंगे अलग अलग, ये सब हम लोग पढ़ेंगे आपका क्रिमिनल laws के अंदर। जब क्रिमिनल laws पढ़ेंगे तो वहां पे मैं आपको हर एक चीज, हर एक कहानी इसके बारे में बताने वाला हूँ वहां पे जाके, ठीक है। क्रिमिनल laws के अंदर, सिविल laws में अलग कहानी बताएंगे, सब कुछ वहां पे हम लोग पढ़ने वाले, ठीक है। अच्छा, अब एक बात बताओ मुझे, लॉ बना, लॉ के बारे में पता चल गया, लॉज एंड ऑल क्या चीजें, हल्का फुल्का हम लोग को हल्का फुल्का आइडिया आ गया बहुत इतना, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ सर, ये जो लॉ है, ये जो लॉ है कब आया, ये लॉ कब आया, पहला क्वेश्चन, ठीक है। व्हेन, लॉ कब आया सर, लॉ क्यों आया, समझ आता है? क्वेश्चन समझ आ रहा है? आपके मन में क्वेश्चन आए कि सर ये लॉ आया तो है, लॉ तो आया है, मगर सर क्यों आया है, हो सकता है एक क्वेश्चन, ठीक है। कब आया है, हो सकता है कि सर लॉ जो आया सर कौन सी सर्कमस्टेंसेस में आया होगा, ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि कैसी सर्कमस्टेंसेस होंगी। अच्छा सर ये लॉ जो आया इसको बनाया किसने है, हो सकता है ये भी क्वेश्चन समझ आ रहा है। और इसके अलावा एक्सेप्टर लिख देता हूं, ऐसे बहुत से क्वेश्चंस हो सकते हैं, ऐसे बहुत से क्वेश्चंस हो सकते हैं जो दिमाग में आते हैं कि भाई ये क्यों आया, किस लिए आया, किसने बनाया, क्या ऐसा हो गया था कि कानून बनाना पड़ गया और किसने बना दिया, समझ आता है। ये सब क्या होता है, दिमाग में आता है, क्लियर है, समझ आ रहा है। तो हम लोगों को चाहिए होती है इसके पीछे की रीजनिंग कि भाई एक्चुअल में कारण है क्या, एक्चुअल में कारण है क्या, समझ आ रहा है। फाइंडिंग आउट द रीजनिंग, किसके फाइंडिंग आउट द रीजनिंग कहां पे फाइंडिंग, ये सब क्या है, ये सब क्या है, ये सर है finding out the reasoning, finding out the reasoning किसके पीछे सर, बिहाइंड किसके, दी लॉज, इनके पीछे कारण सब क्या है, समझ आ रहे हैं। किसी लॉ की क्या करना, किसी भी लॉ की कोई कानून बना तो उसकी क्या करना, रीजनिंग फाइंड करना, उसकी रिसर्च करना, उसकी प्रॉपर स्टडी करना, उसका प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करना, ये सब वही होगा। यही आप ढूंढना चाह रहे हो कि क्यों आया, किस लिए आया, कब बनाया, कौन सी सिचुएशन थी, ये सब क्या है, you are just finding the reasonings behind the laws, यही हो रहा है। उसकी प्रॉपर आप रिसर्च कर रहे हो, उसकी प्रॉपर आप स्टडीज कर रहे हो, उसकी प्रॉपर आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो। बेटा जो ये प्रोसेस है ना to find out the reasonings and all, इसी को बोलते हैं ज्यूरिस्प्रूडेंस। यही है jurisprudence. Jurisprudence is not law, jurisprudence law नहीं है। ज्यूरिस्प्रूडेंस क्या है? To find out the reasoning behind the laws, उसकी इन्वेस्टिगेशन करना एक क्या है, ज्यूरिस्प्रूडेंस है। उसकी रिसर्च करना क्या है, ज्यूरिस्प्रूडेंस। उसकी स्टडी पूरी करना क्या है, ज्यूरिस्प्रूडेंस। समझ आता है कि नहीं आता? हाँ, कि भाई जो लॉ बना है इसका नेचर क्या है, हो सकता है क्या, to reflect the nature of the laws, rules. आती है समझ कि नहीं आता बताइए, या सिंपल वर्ड्स में बोल दे, studying of the philosophy of law is jurisprudence. समझ आता है, क्लियर है? तो jurisprudence is not law, jurisprudence law नहीं है, उसके पीछे का रीजनिंग फाइंड करना, उसकी जो फिलोसफी है, दैट इज ज्यूरिस्प्रूडेंस। समझ आता है? टू बी वेरी सिंपल, ठीक है, बुक्स की लैंग्वेज से नहीं, आपको सिंपल बता दिया कि ये है, इसको स्टडी को बोलते हैं ज्यूरिस्प्रूडेंस। हमारे सिलेबस में आओगे ना तो सोर्सेज ऑफ लॉ एक चैप्टर है, वहां पे ज्यूरिस्प्रूडेंस का टॉपिक है, ठीक है, छोटा सा टॉपिक है बस, दैट्स इट। मगर हमारे सब्जेक्ट का नाम क्या है? Jurisprudence, interpretation and general laws. बस ज्यूरिस्प्रूडेंस की वही कहानी है थोड़ी सी, समझ आ रहा है? और ये जो काम कर रहा है, कोई बंदे कर रहे होंगे ना, रिसर्च स्टडीज, कौन है जो जो करता है उसको बोलते हैं ज्यूरिस्ट। समझ आ रहा है? इसको क्या बोलते हैं? ज्यूरिस्ट। समझ आता है? जो, जो होते हैं एक्सपर्ट ऑफ लॉज, एक्सपर्ट होते हैं ना, इनका काम ही यही होता है।
क्लियर है? किसी चीज की एकदम ढूंढना कि एक्चुअल में जो चीज है वो क्यों है, किस लिए है, कब है, पूरी अच्छे से उसकी रिसर्च, पूरी उसकी अच्छे से स्टडी, पूरी अच्छे से इन्वेस्टिगेशन, यही है ज्यूरिस्प्रूडेंस। तो आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए sir, jurisprudence is not law. Law अलग चीज है और ये अलग चीज है। आता है समझ? मैंने हल्का सा आपके लिए लिख दिया, वैसे आपको एक बार रीड करा देता हूँ, समझ लेना। देखो क्या लिखा है, ज्यूरिस्प्रूडेंस। ज्यूरिस्प्रूडेंस दो वर्ड से बना है, one is juris and the other is prudentia. एक juris and the other is prudentia. Juris का मतलब law and prudentia means skill और नॉलेज। इन सिंपल वर्ड्स बोल दे तो ट्रांसलेशन का मतलब क्या इसका देख लीजिए, द स्टडी, नॉलेज और स्किल, किसके रिगार्डिंग, विद दी लॉ। समझ आता है? क्लियर है? ये जो मैंने अभी बोला वही देखिए यहाँ लिखा हुआ आपके लिए। और आपको देखो, देखो क्या लिखा है, ज्यूरिस्प्रूडेंस क्या कर रहा है, jurisprudence studies and researches the law. क्या करता है ज्यूरिस्प्रूडेंस? ज्यूरिस्प्रूडेंस मतलब क्या है? स्टडी करना, और किसकी रिसर्च, किसकी? कानून की, लॉ की। सर लॉ की हिस्ट्री, लॉ की हिस्ट्री के बारे में, सर लॉ का वेरिएशंस अलग अलग, लॉ की क्या टेंडेंसी है, क्या क्षमता है, कहां तक ये लागू हो सकता है, समझ आ रहा है? ये कौन है? ये सब की स्टडी करना, ये सब का रिसर्चेस करना क्या है? ज्यूरिस्प्रूडेंस। आता है समझ? मुश्किल तो नहीं है? मुश्किल नहीं है। चलिए ये देखिए क्या लिखा है, the who study the jurisprudence are also referred, इनको क्या क्या बोल सकते हैं और हम लीगल थ्योरिस्ट और भी legal philosophers, social theorist of law, कुछ भी आप बोल लो, इनको कोई भी जो नाम देना आप दे दो, इनको ये अलग अलग नाम से हम लोग बुलाते हैं। देखिए लॉ एंड ज्यूरिस्प्रूडेंस देखिए सीधा से लिखा हुआ है, ये एक रिजिड होता है और ये क्या होता है, फ्लेक्सिबल होता है, ये एकदम फ्लेक्सिबल होता है। ये देखिए looks for rules relevant to given law, तो वही होगा ना जो गिवन सिचुएशन उससे रिलेटेड रूल, लॉ तो यही है। और जो ज्यूरिस्प्रूडेंस है, what is required for a rule to be a legal rule, एक रूल को क्या करा जाए, उसके साथ क्या रिक्वायरमेंट है कि वो क्या बन जाए, एक लीगल रूल बन जाए। ठीक है, रूल्स तो बहुत से हो सकते हैं, मगर हमको कैसे चाहिए, लीगल। एक नॉर्मल रूल को लीगल बनाने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है वो पूरी की स्टडी करना इज ऑल अबाउट ज्यूरिस्प्रूडेंस। ठीक है, क्योंकि जो लॉ में जो रूल्स हैं वो तो स्पेसिफिक होंगे ना एक गिवन सिचुएशन के लिए होता है। तो ऑब्जेक्ट देखिएगा सिंपल सा है, the object of jurisprudence is not to discover new rules. Object इसका क्या है कि हमको नए रूल को डिस्कवर नहीं करने हैं, हमको क्या करना है, ऑब्जेक्ट क्या है, but to reflect on the rules, कि भाई जो बने हुए हैं उसकी रिसर्च, उसकी स्टडी, उसकी इन्वेस्टिगेशन, हमको उससे मतलब है। समझ आ रहा है? नए रूल से कोई मतलब नहीं, जो एग्जिस्ट कर रहे हैं, ऑलरेडी बन चुके हैं, उसकी ये ऑब्जेक्टिव होता है ज्यूरिस्प्रूडेंस का। बस यही आपका ज्यूरिस्प्रूडेंस है, दैट्स इट, इतना और नहीं उसके अंदर। जब हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे आपको और डिटेल में जो रीडिंग करनी है एंड ऑल वो आपको करा दूंगा। मतलब मगर क्या है, ज्यूरिस्प्रूडेंस और लॉ सर अलग अलग चीजें हैं, ये अपने माइंड में क्लियर रखना आपको, दैट्स इट। आता है समझ? क्लियर है? अच्छा, अब ये जो बेटा पोर्शन है हमारा, हमारा टॉपिक क्या है, ज्यूरिस्प्रूडेंस, इंटरप्रिटेशन, जनरल लॉज, यही है बेटा। जो ये पार्ट है ना इंटरप्रिटेशन, ये आपकी जिंदगी का मेन पार्ट। इस पार्ट के बिना, इंटरप्रिटेशन के बिना आप एक अच्छे कंपनी सेक्रेटरी नहीं बन सकते।
अच्छे कंपनी सेक्रेटरी, अब अगर आपको इंटरप्रिटेशन नहीं आती, इंटरप्रिटेशन का मतलब क्या है, व्हाट इज इंटरप्रिटेशन? लॉ को समझना कि लिखा क्या है, समझ आ रहा है? इंटरप्रिटेशन क्या है? इंटरप्रिटेशन क्या है कि सर एक्चुअल में लिखा क्या है। जब तक आप वही नहीं समझ पाओगे तो मतलब क्या होगा? लॉ में लिखा का मतलब क्या कि सर जो ये लॉ बनाया है, लॉ मेकर्स हैं, जो लॉ मेकर जो हैं ये बोलना चाह क्या रहे हैं। जब तक आप यही नहीं समझ पाओगे तो क्या मतलब है। और हम लोगों को लगता है कि सर इंटरप्रिटेशन तो बड़ी आसान है, कोई भी कानून क्या बुक ही तो है, एक नॉर्मल लिखा इंग्लिश अंग्रेजी तो लिखी है नॉर्मल सी, पढ़ लेंगे। बेटा अगर इतनी नॉर्मल होती तो आप आज की डेट में यहाँ नहीं बैठे होते, क्या करने बैठते? लॉ ही तो पढ़ने आए हो ना, समझने आए हो ना कि सर क्या लिखा है, आप नहीं बैठे होते, खत्म काम, हमारा धंधा बंद बंद हो गया होता। हम लोग जब पढ़ने बच्चा नहीं आएगा तो हम पढ़ाएंगे नहीं, क्यों? क्योंकि लॉ एकदम सिंपल है, पढ़ ले रहा है बच्चा। अगर ऐसा होता, क्लियर है? जो वकील हैं घर में बैठते, जजेस हैं कोर्ट बंद कर देते, समझ आ रहा है क्या करना है जब एक इजी है, क्लियर है? तो बेटा इतना इजी नहीं होता। इंटरप्रिटेशन एक स्किल है, इंटरप्रिटेशन करना एक आर्ट है, समझ आता है? एक स्किल होती है, एक आर्ट होनी चाहिए कि कैसे इंटरप्रेट करना है। खाली ये नॉर्मल इंग्लिश नहीं पढ़नी है, स्टोरी नहीं है, समझ आ रहा है? कोई नॉवल नहीं लिखा, लॉ लिखा है, कानून लिख रहा है, तो बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ता है कि एक्चुअल में बोलना चाह क्या रहा है। और बेटा ये इंटरप्रिटेशन की दिक्कत क्या है, देखो आपको सिंपल से बताता हूँ। देखो बेटा लॉ मेकर्स हैं, लॉ मेकर होते हैं, कानून बनाते हैं, क्यों नहीं? लॉ मेकर ने क्या बनाते हैं? कानून। मैं लिखता हूं मेड लॉज, इन्होंने क्या बना दिए? लॉ बना दिए। सर इन लॉ की लैंग्वेज होगी कोई, होगी लैंग्वेज? और सर वो लैंग्वेज हमारी कौन सी है? इंग्लिश है, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज में क्या बना दिया? लॉ बना दिया। मगर आपको पता है कि सर कोई भी लैंग्वेज परफेक्ट नहीं है आज की डेट में, कोई भी लैंग्वेज परफेक्ट नहीं है आज की डेट में, लैंग्वेज परफेक्ट नहीं है। तो मैं बोलता हूं sir no language is perfect, कोई भी लैंग्वेज परफेक्ट नहीं है, हमेशा कोई ना कोई सर एम्बिग्यूटी अराइज हो सकती है, ठीक है। तो मैं बोलता हूं सर एम्बिग्यूटी में अराइज, एम्बिग्यूटी का मतलब सर कंफ्यूजन में अराइज। जब जब लैंग्वेज भाई परफेक्ट नहीं है तो ऑब्वियस बात है एम्बिग्यूटी अराइज होने के चांसेस पूरे पूरे हैं। समझ आता है कि देखो क्या है, लॉ मेकर ने क्या बनाया? कानून। कानून की कोई ना कोई सर लैंग्वेज है, और हमको पता है लैंग्वेज जो भी है, कोई भी लैंग्वेज है लो, नो लैंग्वेज इज परफेक्ट, हमेशा एम्बिग्यूटी अराइज होने का कारण हो सकता है, कुछ ना कुछ कंफ्यूजन हो सकती है। देखो बहुत से ऐसे स्टेटमेंट्स होते हैं, बहुत से ऐसे शब्द होते हैं जिसके एक नहीं एक से ज्यादा मीनिंग होते हैं।
बहुत से ऐसे वर्ड्स हैं जिनके जो मीनिंग है एक नहीं है, एक से ज्यादा है। अगर भाई परफेक्शन चाहिए तो एक का एक ही मीनिंग होना चाहिए, तभी परफेक्शन आएगी, नहीं तो बंदा तो कंफ्यूज हो जाएगा ना कि भाई ये, ये बोलना चाह रहा है कि ये बोलना चाह रहा है। समझ आता है? क्लियर है? यहां पे रोल आता है इंटरप्रिटेशन का, कि जहां पे भी इम्परफेक्शन या जहां पे भी एम्बिग्यूटी अराइज होती है लैंग्वेज के अंदर, वहां पे करना होता है हमको क्या? इंटरप्रिटेशन, कि भाई एक्चुअल में लॉ मेकर बोलना चाह क्या रहा है। और इंटरप्रिटेशन करने के लिए क्या है, इंटरप्रिटेशन करने के लिए क्या है, अलग अलग रूल्स दिए। आपको एक बात बता देता हूं कि interpretation of statute, statute means laws, ठीक है। स्टैट्यूट का मतलब स्टैट्यूट बोलो, लॉ बोलो, इनैक्टमेंट बोलो, कुछ भी बोलो, one and the same thing, ठीक है। इंटरप्रिटेशन किसका करना है? लॉज का, स्टैट्यूट का। हमारा एक चैप्टर है इंटरप्रिटेशन स्टैट्यूट नाम से, हम लोग वो भी पढ़ेंगे, ठीक है। अलग अलग रूल्स हैं इंटरप्रिटेशन स्टैट्यूट में, क्या है, अलग अलग रूल्स दिए हुए हैं जो कि हम लोगों को पढ़ना पड़ता है। किस लिए करना पड़ता है? For the proper interpretation, so that interpretation proper हो जाए, इसलिए अलग अलग रूल्स दिए हैं, हम लोगों को करना पड़ता है। अब इंटरप्रिटेशन एक बात बताओ, मुझे बताओ, एक मिनट रुको, आपसे मैं पूछता हूं पहले, आप फिर हम लोग देखते हैं। ये लिखा है नाइफ, ठीक है, ठीक है, ये लिखा है स्वॉर्ड, समझ आता है, ये लिखा है एक्स, कुल्हाड़ी, ठीक है, समझ आएगा क्या बोलोगे? ये सब क्या है? ये सब क्या है? आपके सामने एक लाइन लिखी हुई है, नाइफ, स्वॉर्ड, एक्स, क्या बोलोगे? व्हाट इज नाइफ? मुझे आप बताओ, इसको आप क्या बोलोगे? ये क्या है चीज? नाइफ क्या है? नाइफ क्या है? वेपन है। बोलोगे सर ये तो हथियार हैं सब। मैं आपको नाइफ का पूछ रहा हूँ खाली, ये स्वॉर्ड एक्स तो पता है ही, नाइफ का मैं पूछा, आप बोलते हो सर क्या है ये? वेपन है, ठीक है। अब एक जगह आपने दूसरी लाइन पढ़ी, कहीं और पढ़ा, लिखा है नाइफ, ठीक है, लिखा है स्पून, ठीक है, लिखा है आपका प्लेट्स, जो भी लेना ले लो, ठीक है। मुझे जरा नाइफ की इंटरप्रिटेशन बताओ, नाइफ आप क्या बोलोगे, क्या है नाइफ? यूटेंसिल्स बोल सकते हैं हम लोग, किचन आइटम्स बोल सकते हैं, बोल रहे हो, समझ आ रहा है? यूटेंसिल्स हो गया। नाइफ बेचारी की क्या गलती है बता दो। नाइफ को हमने रखा, सेम नाइफ है, सेम नाइफ, सेम नाइफ है, बड़े से नाइफ होते हैं, शेफ यूज करते हैं, देखा है। सेम नाइफ को जब मैंने तलवार एंड ऑल इसके साथ रख दिया, उसको आप बोलते हो सर ये क्या है? वेपन है, हथियार है। उसी नाइफ को मैंने किचन में रख दिया, आपने क्या बोल दिया कि सर ये बर्तन है।
सेम वर्ड है, सेम चीज है, समझ आ रहा है, मगर उसकी इंटरप्रिटेशन आप खुद ही अलग कर दे रहे हो। इंटरप्रिटेशन अलग हुई, एक जगह बोलते हो सर ये वेपन है, एक जगह बोलते हो सर यूटेंसिल है। क्यों बताओ, क्यों ऐसा हो रहा? आप बताइए क्यों हो रहा भाई, बोलो। सिमिलैरिटी दिख रही है ये ना। अब ये, ये क्या है, ये कुछ ऐसा नहीं है, एक रूल है। इंटरप्रिटेशन में एक रूल है, इसको बोलते हैं द रूल ऑफ नोसीटर असोसिस। ये एक रूल दिया हुआ है, ठीक है। उस रूल में क्या लिखा हुआ है, words, words should be known, words जो हैं should be known from the associated words. Words should be known, words should be known कहां से, from its associated words. A man is known by his company, समझ आता है, a man is known by. अब ये नाइफ अगर तलवार एंड इसके साथ रहेगा तो इसको हम बोलेंगे तुम हथियार हो। ये नाइफ अगर किसके साथ रहेगा, स्पून प्लेट के साथ रहेगा, हम इसको बोलेंगे भाई तुम बर्तन हो। समझ आ रहा है, समझ आ रहा है कि नहीं? तो मतलब क्या है, words should be known from its associated word, जिसके साथ वो लिखे गए हैं, समझ आ रहा है, उसकी इंटरप्रिटेशन उसके हिसाब से निकलेगी। आता है समझ? ये एक रूल है। अब देखो, मैंने आपको बताया ना अलग रूल पढ़ना है तो एक रूल में दिया, मैं नहीं बोल रहा, एक अलग सा रूल दिया है वहां पे। समझ आ रहा है क्यों है ये? आप देखो इंटरप्रिटेशन समझ आ रही है आपको ना, क्लियर हो रहा है क्यों? मैंने क्या बोला, इम्परफेक्शन ऑफ लैंग्वेज है ना, एम्बिग्विटी अराइज होती है, अब कंफ्यूजन अराइज होता है, तभी हमको इंटरप्रिटेशन करनी होती है। एक एग्जांपल और मैं आपको देता हूं, वो भी मैं देता रहता हूं। ऑडी लिखा है, बीएमडब्ल्यू लिखा है, सॉरी बीएमडब्ल्यू लिखा है, ऑडी है, मर्सिडीज है, मर्क लिख देता हूं, और लिखा है एक्सेप्ट्रा, ठीक है, क्लियर है। जरा मुझे इस एक्सेप्ट्रा वर्ड जो है ना इसका बता दो, एक्सेप्ट्रा में और क्या आएगा, सी कौन सी कार आएगी बताओ? क्या यहां पे मैं लिख दूं, लाइन लिखी है आपके सामने, आप कोई कानून पढ़ रहे हो वहां पे लिखा हुआ है, हो सकता है आप लिखा हुआ है, लिखा है ऑडी, बीएमडब्ल्यू, मर्क एक्सेट्रा लिखा हुआ है। अब आपको एक्सेप्ट्रा में आप एज्यूम तो करोगे ना क्या क्या हो सकता है, और क्या एज्यूम करोगे? मैं वैगनार बोल दूं, बोल दूं वैगनार बोल दूं, बलेनो बोल दूं, बताइए, स्विफ्ट बोल दूं, रिट्ज बोल दूं, होंडा सिटी डाल दे, क्यों? ऑल लग्जरी कार्स आएगा। अब आप बताइए, आपने इस एक्सेप्ट्रा वर्ड की इंटरप्रिटेशन निकाली है, अपने हिसाब से निकाली, कैसे निकाल दी? आप ही ने निकाला, मैंने तो नहीं निकाला। बताओ, ये सब क्या है ना, ये सब हैं स्पेशल वर्ड्स। क्या है ये? स्पेशल। और ये एक है जनरल वर्ड, ठीक है, ये एक है जनरल वर्ड। जो जनरल वर्ड की मीनिंग होती है ना, वो जैसे स्पेशल वर्ड्स हैं वैसी होती है। जनरल वर्ड की इंटरप्रिटेशन कैसी होगी? जो नेचर स्पेशल वर्ड्स का है वैसे ही, ठीक है, समझ आता है। रोज है, लिली है, सनफ्लावर है, एक्सेट्रा, फूलों के नाम लिखे और एक्सेट्रा लिख दिया। क्या एक्सेट्रा में कैक्टस डाल सकता हूं मैं? प्लांट तो वो भी है, प्लांट तो सब ये भी है, वो भी है, कैक्टस डाल दूं? हाँ, कॉलीफ्लावर डाल दूं? फ्लावर डाल दे cauliflower? The answer is no. वहां पे कैसे आएंगे? वही जैसे फूल होंगे वही आएगा। आ सकता है कि नहीं आ सकता? मैरीगोल्ड डाल सकता हूं, डाल सकता हूं। क्लियर है? आता है समझ? गेटिंग और नॉट? तो मतलब क्या है, जो जर्नल वर्ड्स हैं उनकी इंटरप्रिटेशन कैसी? ये तो बेटा ये जो है ये अलग रूल है, इस रूल को बोलते हैं द रूल ऑफ एजस्डम जेनरिस। ये रूल है द रूल ऑफ एजस्डम जेनरिस। ये जनरल वर्ड की इंटरप्रिटेशन कैसी? स्पेशल वर्ड्स की जैसे। और ये कौन सा था? नोसीटर और सॉसेस, वो एक अलग रूल था। तो ये अलग अलग जो रूल्स हैं मैं जो आपको बोल रहा हूँ, ये ऐसा नहीं है कि कहीं और से आए हैं, ये रूल्स की दिए हुए हैं। ये जो इंटरप्रिटेशंस करता है ना, उसको ये रूल्स के हिसाब से चलना होता है। तो हम लोग हर एक रूल्स पढ़ेंगे, नौ दस रूल्स हैं हमारे पास। ये तो मैंने भी आपको एक दो के बारे में हल्का हल्का बताया, इसके बारे में बहुत डिटेल्स में बात करेंगे कब, when will deal with the chapter of interpretation of statute. Interpretation का जब चैप्टर आएगा तो वहां पे आप क्यों इंटरप्रिटेशन करते हैं आपको मेरे हिसाब से समझ आ रहा होगा इंटरप्रिटेशन क्यों हो रही है। अच्छा, इंटरप्रिटेशन करता कौन है ये तो समझ आ गया क्यों कर रहे हैं, करेगा कौन? करेगा कौन? ज्यूरिस्ट हो सकते हैं और बताइए लॉ मेकर्स हो सकते हैं। लॉ मेकर तो लॉ बना दिया बेटा, लॉ मेकर तो लॉ बना दिया, अब काम तो आगे आगे आएगा इंटरप्रिटेशन का। लॉयर्स करते हैं, करते हैं लॉयर्स। ये देखिए लिखा है, क्या लिखा मैंने, देखो इंटरप्रिटेशन का मतलब देखो सिंपल सा इंटरप्रिटेशन देखो क्या बेटा, एक क्या है, प्रोसेस है, सिंपल सी बात। इंटरप्रिटेशन इज सिंपल अ प्रोसेस। किस लिए sir? Application of mind, mind का यूज करने वाला, ठीक है। प्रोसेस ऑफ एप्लीकेशन, आपको माइंड को अपने अप्लाई करना है, किस लिए? टू असर्टेन, कुछ जानने के लिए। क्या? असर्टेन द ट्रू मीनिंग। बेटा असर्टेन द मीनिंग नहीं लिखा है, असर्टेन द ट्रू मीनिंग की एक्चुअल में क्या है, ट्रू मीनिंग किसका? ऑफ लॉ या तो कोई भी डॉक्यूमेंट्स का। इंटरप्रिटेशन स्टैट्यूट्स के भी होते हैं, लॉ के भी होते हैं, डॉक्यूमेंट्स के भी होते हैं कि बुक्स में क्या लिखा हुआ है, अलग अलग डॉक्यूमेंट्स होते हैं, बहुत से डॉक्यूमेंट्स होते हैं, सेल डीड, मॉर्गेज डीड होती हैं, समझ आते हैं, कागज होते हैं सब अलग अलग, पता है, हाँ बात करेंगे तो अलग अलग डॉक्यूमेंट्स का भी इंटरप्रिटेशन होता है, अलग अलग कानून का भी इंटरप्रिटेशन होता है। तो मतलब क्या है, एक प्रोसेस है जिसमें एप्लीकेशन अप्लाई करना होता है, क्या हमको अपना माइंड अप्लाई करना होता है, किस लिए? To ascertain, what to ascertain? True meaning, what to ascertain? True meaning. Actual में जो लॉ मेकर है जिसने कानून को लिखा है वो एक्चुअल में बोलना चाह क्या रहा है, उसकी इंटेंशन है क्या। कभी कभी होता क्या है, वर्ड्स आर अनक्लियर, वर्ड्स जो होते हैं क्लियर नहीं होता, एम्बिग्यूटी अराइज हो जाती है, तो हमको समझ नहीं आता कि एक्चुअल में बोलना क्या चाह रहा है।
उस केस में हमको क्या करना पड़ता है, शब्दों के बियॉन्ड जाना पड़ता है, ठीक है। We have to go beyond the word. तो फिर हम लोग जाके देखना पड़ता है कि लॉ मेकर की एक्चुअल में इंटेंशन क्या होगी, क्या सर्कमस्टेंसेज होंगे, क्या सिचुएशंस होंगी, उसने क्यों ये लॉ बनाया होगा। समझ आती है? तो कभी जब हमारे शब्द क्लियर, देखो जब when the words are very much clear, कोई दिक्कत होगी? When the words are very much clear तो सिंपल सी बात है, जो नॉर्मल लिखा है इंटरप्रेट कर देंगे हम। समझ आ रहा है? दिक्कत तो तब आती है सर जब आती है एम्बिग्यूटी, जब आती है कंफ्यूजन, जब आती है प्रॉब्लम्स, तभी तो आएगा, और क्या, अदरवाइज तो कोई प्रॉब्लम है क्या? No, answer is no. Clear है? तो वहाँ से दिक्कत आती है, तो इंटरप्रिटेशन का रोल सामने आ जाता है। और देख लीजिए, it is done by advocates, जजेस, company secretaries, chartered accountants, quasi courts. Quasi courts आपके कौन से होते हैं? नेशनल कंपनी ऑफ ट्राइब्यूनल सुना है, अलग अलग ट्राइब्यूनल्स होता है, ये कोर्ट के तरीके ही होते हैं, मगर कोर्ट नहीं बोला जाता है, ठीक है, समझ आता है। अलग अलग ट्राइब्यूनल्स होते हैं, इसके बारे में हम लोग डील करेंगे बाद में, ठीक है, पूरी बातें डील करेंगे। आप क्वासी कोर्ट्स आपके, जैसे आपका मैंने बोला है NCLT, national company law tribunals, तो भाई क्या है, पहले क्या होता था, कंपनीज एक्ट के भी जो मैटर्स होते थे ना कोर्ट में आते थे सब, नॉर्मल जुडिशरी है, मगर आज की डेट में ऐसा नहीं है, आज की डेट में ऐसा नहीं है। क्या करा कि स्पेसिफिक सब्जेक्ट मैटर के लिए, कंपनी लॉ क्या है, स्पेसिफिक मैटर, कॉर्पोरेट मैटर्स के लिए क्या कर दिया, एक स्पेसिफिक कोर्ट बना दिया। समझ आ रहा है? वो नॉर्मल कोर्ट इस तरह नहीं है, जुडिशरी हमारी वैसा नहीं है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट इस टाइप के नहीं है, वो क्या है, क्वासी कोर्ट्स है। समझ आ रहा है? क्लियर है? तो अलग अलग सब्जेक्ट मैटर को डील, सेबी के लिए अलग बना हुआ है सैट, ठीक है, समझ आता है, सेबी के लिए मैटर्स के लिए, स्टॉक एक्सचेंज मैटर्स के लिए अलग बना हुआ है सिक्योरिटीज अपीलेट ट्राइब्यूनल, ठीक है, इनकम टैक्स का मैटर उसके लिए अलग बना हुआ है income tax appellate tribunal, competition का मैटर है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, समझ आ रहा है? तो अलग अलग मैटर्स के लिए अलग अलग कोर्ट्स बनाती हैं, इनको बोलते हैं हम लोग क्वासी कोर्ट्स। क्लियर है? देखो क्या लिखा है, law shall be read in its spirit not in the words. सिर्फ शब्दों को नहीं, एक्चुअल में उनकी भावनाओं को पकड़ना पड़ता है कि बोलना चाह क्या रहा है, क्योंकि सर शब्द तो कभी-कभी दिक्कत दे सकते हैं, क्योंकि लैंग्वेज इज नॉट परफेक्ट। समझ आ रहा है? तो हम लोग को क्या करना है, उसके स्पिरिट में पढ़ना है कि एक्चुअल में बोलना चाहता क्या। समझ आता है? क्लियर है? ये देखिए सिंपल सा लिखा हुआ है, इंटरप्रिटेशन क्या है, इंटरप्रिटेशन का मतलब क्या सर, पहले पढ़ना, फिर समझना और फिर क्या कर देना, कंक्लूड कर देना। यही तीन चीज होगी कि नहीं, ये इसके अलावा कोई चीज होगी? इंटरप्रिटेशन का मतलब क्या, सब पढ़ेंगे, समझेंगे, बोलना क्या चाह रहा है, और उसके बाद सब कुछ के बाद क्या कर देंगे, कंक्लूजन दे देंगे अपना। यही होता है इंटरप्रिटेशन। इसके अलावा इंटरप्रिटेशन आपको कुछ लगता है तो बताओ आप, इसके अलावा कोई इंटरप्रिटेशन है? इसके अलावा इंटरप्रिटेशन है ही नहीं। Reading, understanding and concluding.
देखो द नीड ऑफ इंटरप्रिटेशन क्यों अराइज होती है, क्यों इंटरप्रिटेशन करना पड़ता है sir? Because of the imperfection of language. और कोई कारण नहीं है सर, यही कारण। अगर लैंग्वेज परफेक्ट हो तो प्रॉब्लम तो कोई होगी ही नहीं। लैंग्वेज देख लो लिखा है मे नॉट ऑलवेज एक्सप्लेन और सिग्निफाई द इंटेंशन, हमेशा आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती या बता नहीं सकती क्या intention with which the law was written. Language आपको हमेशा नहीं बता पाएगी कि भाई किस लिए ये कानून लिखा हुआ है। Since at the time, because क्यों नहीं बता सकती लैंग्वेज? क्योंकि जब कानून आया था, since the time of enactment of that law, circumstances and conditions prevailing were different. अब आज से अगर 100 साल पहले कोई कानून बना है और आज की डेट में अगर वही चल रहा है, तो बेटा 100 साल पहले जो सर्कमस्टेंसेस होंगे, जो सिचुएशंस होंगी, वो अलग होंगी और आज की डेट में अलग होंगी। समझ आया है? तो उस समय तो उस हिसाब से लिखा गया होगा ना, तो आप बोलोगे नहीं उसका मतलब हम वही निकालेंगे शब्दों का, तो अलग हो जाएगा। तभी क्या लिखा हुआ है, language may not always explain और signify the intention with which the law was written, क्योंकि उस समय उनकी इंटेंशन कुछ अलग होगी और आज की डेट में कुछ अलग तरह से इंटरप्रिटेशन करना पड़ रहा होगा हम लोगों को। समझ आती है? तभी लॉज में Amendments आती है, तभी कानूनों में चेंजेस आते हैं। समझ आ रहा है कि लॉ बहुत से अगर पुराने हो जाते हैं तो as per the changing scenario of the society, जैसे सोसाइटी चेंज होती रहती है वैसे ही लॉज में भी चेंजेस होते रहते हैं। समझ आता है? जो हम लोग बोलते हैं सर बहुत सारी Amendments आ गई, चेंजेस आ गए, ये हो गया वो हो गया, वो सिर्फ और सिर्फ सोसाइटी चेंज होती जा रही है, बदलती जा रही है। तो बेटा जो लॉ बना है वो तो पहले का बना हुआ है ना, सोसाइटी बदल रही है, सोसाइटी यहाँ थी, लॉ भी यहाँ था, बना था, अब सोसाइटी चेंज हो रही है, ठीक है। अब लॉ अगर यहीं रुका रह जाएगा दिक्कत आ जाएगी कि नहीं, मिसमैच हो जाएगा, तो इसको भी चेंज करना पड़ता है अकॉर्डिंगली, सो दैट दोनों बराबर है। आता है समझ? क्लियर है? देखिए दस द ओनस किसके ऊपर है, जिम्मेदारी किसकी है? कोर्ट की। किस लिए? टू फाइंड द इंटेंशन, किसकी? ऑफ द स्टैच्यू. जो लिखा हुआ है लॉ उसकी इंटेंशन जानिए कि बोलना क्या चाह रहा है, कैसे, by not from only the language, सिर्फ लैंग्वेज पढ़ के नहीं, but also from the point of view of the social conditions which gave rise to that law. Social conditions पे भी जाइए कि क्यों ये कानून बना था, उस समय की कंडीशंस को देखेंगे तो आपको समझ आएगा, फिर आप अच्छे से इसकी इंटरप्रिटेशन कर पाओगे, अदरवाइज पॉसिबल नहीं होगा। मल्टीपल इंटरप्रिटेशन देखिए होती है। Language use in a statute may open to more than, देखो लिखा है ना, मोर देन वन इंटरप्रिटेशन। एक शब्द, एक लाइन, उसका आप बोलोगे सर ये भी मतलब निकल रहा है, सर ये भी मतलब निकल रहा है, मैं लूं कौन सा?
समझ आता है? कोई कोई वर्ड बहुत से आएंगे लॉज में, बहुत से वर्ड्स आएंगे, बहुत से सेंटेंस आएंगे, आप बोलोगे सर इसका मतलब ये भी निकल रहा है और सर इसका मतलब ये भी निकल रहा है, सर ले क्या दिक्कत आ गई, एम्बिग्यूटी कंफ्यूजन अराइज हुआ, यहां पर रोल आ जाएगा इंटरप्रिटेशन। देखिए लिखा है the court shall choose that interpretation, court वो करेगा which represents the true intention of the legislature, कि एक्चुअल में लेजिस्लेचर बोलना चाह क्या रहा है। बोलना तो एक ही चीज चाहेगा ना, जब लिखा है तो बोलना तो एक ही, मतलब तो एक ही होगा ना, कि नहीं? मतलब तो सर एक ही होगा, हमको वो पकड़ना कि वो क्या बोलना चाह रहा है, ये नहीं कि हमको क्या समझ आ रहा है, ये नहीं हमारे हिसाब से तो भाई एक, एक चीज की दस इंटरप्रिटेशन निकल सकती है, ये भी हो सकता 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 है, मगर जिसने कानून लिखा है उसने तो एक चीज के लिए लिखा होगा ना, कि नहीं? तो हमको वो पकड़ना, गेटिंग। तो इसीलिए इसका एक रोल होता है, जो आर्ट है वहीं काम आती है। तभी बोलते हैं interpretation is not so easy job, इतना आसान नहीं है कि आप इजीली कुछ भी इंटरप्रेट कर लोगे। क्लियर है? आता है समझ? समझ आ रहा है? तो हम लोग और डिटेल में वैसे इंटरप्रिटेशन के बारे में तो जब हमारा आएगा चैप्टर है पूरा, हमारा इंटरप्रिटेशन स्टैट्यूट का पूरा एक चैप्टर है, फुल फ्लेज चैप्टर है, बहुत ज़्यादा डिटेल में वहाँ पे हम लोग को बातें इसकी करनी है वैसे वहाँ पे। क्लियर है? आखिरी आपका एक और जो लिखा है जूरिस्प्रूडेंस, इंटरप्रिटेशन हो गया, एक और क्या लिखा है, जनरल लॉज, यही लिखा है ना, जनरल लॉज। देख लो आपके क्या क्या अलग अलग लॉज। जनरल लॉज का मतलब क्या है? कुछ भी नहीं है, टेरिटोरियल लॉज जो होते हैं वही है of a country. It consist of all persons, things, acts and events within the territory of the country which are which are governed by it. In laws से तो गवर्न होता है सब टेरिटरी हमारा, होता है कि नहीं? ये अलग अलग लॉज हैं हमारे। जनरल लॉज हैं किस लिए? For the smooth running of the society के लिए अलग लॉज बने हुए हैं, उन्हीं को हम लोग जनरल लॉज बोल रहे हैं। क्लियर है? देख लीजिए आपके लॉ ऑफ टॉर्ट्स, यार अब ये सब जो लिखा है मैंने ना, ये सब आपका सिलेबस का पार्ट भी है, ये सब सिलेबस का पार्ट भी है, तभी उन्होंने लिखा है ना जनरल लॉज, तो ये सब सिलेबस का आपके पार्ट है। क्लियर है? समझ आती है? ये आपका देख लो बेटा सिलेबस है, ये आपका सिलेबस है, देख लीजिए आपके सामने दिख रहा है। कितने चैप्टर थे? अट्ठारह चैप्टर। हाँ एक, एक देखो बच्चे ने एकदम सही बोला सर, अट्ठारह नहीं है, बेवकूफ़ बनाया गया हमको। एक्चुअल में अट्ठारह नहीं है, एक्चुअल में देयर आर ट्वेंटी वन। मैंने आपको ऑलरेडी वैसे बता दिया है, ऑलरेडी मैंने बताया हुआ है, जिसको नहीं पता मैं हल्का सा बता देता हूँ sir. There are not eighteen chapters in actual, there are twenty one chapters. और आज की डेट में सर जो हमारा मॉड्यूल है, ओल्ड मॉड्यूल आपको पता है, ओल्ड मॉड्यूल कम था, और आज की डेट में जो मॉड्यूल है उसको ढाई सौ पेजों के करीब अप्रॉक्सीमेटली बढ़ा दिया गया। ठीक है, ढाई सौ पेज तो वो तो है ही, ठीक है। और उसके अलावा, उसके अलावा क्या करा गया है सर, चैप्टर्स में चेंजेस बहुत ज़्यादा हैं। तो भाई हमको पुराने के साथ, हमारे लिए तो सर ये है, हमारी कहानी हमारे सामने है, हमको सर ये पढ़ना है और नया जो लेटेस्ट हमारा मॉड्यूल है हमको उसके हिसाब से पढ़ना है। क्लियर है? हमको उसके हिसाब से सब कुछ देखना है।
बीच बीच में जब आता रहेगा चैप्टर मैं आपको बताता जाऊंगा। बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो पुराने में नहीं थी और आज की डेट में नए में इंसर्ट कर दी गई है, आज की डेट में इंसर्ट हो चुकी है। बहुत सी चीजें हैं। देखो सर, ये इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट आपका चैप्टर एक है, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट मैंने अभी आपको बता दिया इंटरप्रिटेशन के बारे में, मैंने बोला ना आपको इंटरप्रिटेशन चैप्टर हमारा देख लीजिए। एक हमारा है भारत का संविधान, इसके बारे में हल्का सा आपको पता ही होगा, आपने ऑलरेडी थोड़ा सा पढ़ा होगा, पढ़ा हुआ है सी एस डब्ल्यू में पढ़ा हुआ हल्का सा, ठीक है। और अलग अलग हम लोग स्टेट की डेफिनेशन क्या है ये भी देखेंगे, अलग अलग फंडामेंटल राइट्स क्या है हमारी, उसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं अब, वो देखेंगे। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स क्या है हमारे, वो देखेंगे। फंडामेंटल ड्यूटीज क्या है हमारी, वो भी देखेंगे। सर रिट्स क्या होती हैं, समझ आता है, उसके बारे में देखेंगे। बहुत डिटेल में हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का मैं आपको बता दूं, मेरा जो इंट्रोडक्शन का लेक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, साढ़े तीन घंटे का इंट्रोडक्शन है खाली, विदाउट ओपनिंग द बुक, कोई बुक ओपन नहीं होती उस समय, सिर्फ three to three and half hour का सिर्फ और सिर्फ क्या है, इंट्रोडक्शन है कॉन्स्टिट्यूशन का। वो मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ सो दैट आप अगर देख के आओ तो आप तैयार रहो, क्योंकि उसके बाद मैं आपके साथ शुरू करूंगा चैप्टर पूरा। तो इंट्रोडक्शन का एक पार्ट आप सोच लो, इतना जब इंट्रोडक्शन होगा तो उसके अंदर क्या कहानी होगी, तीन साढ़े तीन घंटे सिर्फ इंट्रोडक्शन है, खाली आपको बस पढ़ते जाना है बस, और कुछ नहीं करना, और आपको कहानी समझ आ जाएगी हम पढ़ने क्या वाले, इतना डिटेल में जब पढ़ेंगे देखेंगे, ठीक है। और हमारा अक्सर एक चैप्टर है लिमिटेशन एक्ट। कौन सा चैप्टर? लिमिटेशन एक्ट का चैप्टर है हमारा ये। सर इसमें ना कोई चेंजेस नहीं आए, जैसे पहले था वैसे आज भी है, और अच्छा सा चैप्टर है, बहुत अच्छा सा चैप्टर। इसके अंदर ना वेरियस टाइम लिमिट्स गिवन है, इसके अंदर अलग अलग क्या है, टाइम लिमिट्स के बारे में लिखा हुआ है कि देखो ऑब्वियस बात है, कोई भी चीज़ अगर आपको करनी है तो उसके लिए एक टाइम लिमिट सेट होना जरूरी है। आपके साथ अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी अगर दिक्कत होती है, ठीक है, आप क्या करोगे, आप बोलते हो sir I will file the case. अभी आप ऐसे ही वर्ड यूज करते हो कि हम लोग क्या करेंगे, केस फाइल कर देंगे, ठीक है। अब इसको क्या बोलते हैं वो हम लोग बाद में पढ़ेंगे, अलग अलग वर्ड्स होते हैं, टर्म्स होते हैं बहुत से, ठीक है। आप क्या बोलोगे, केस फाइल कर देंगे। बेटा जो ये केस वर्ड बोलो, केस फाइल कर देंगे, इसको फाइल करने का भी एक टाइम लिमिट होती है, समझ आ रहा है। ऐसा नहीं कि जब मन करा पहुंच गए कोर्ट, ऐसा नहीं होता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल अभी ट्रेसपासिंग का दिया था ना, हाँ, उसके भी टाइम लिमिट्स है, अलग अलग क्राइम्स एंड ऑल सब होता है, सबका एक टाइम लिमिट दिया हुआ है, अलग अलग चीज़ों का एक टाइम है। कितने टाइम प्रॉपर्टी के केसेस होते हैं, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स होते हैं, उसका एक टाइम लिमिट सेट है। पैसे के केसेस होते हैं, डेट्स, हाँ, पैसा उधार दिया, बैंक ने आपसे पैसा लिया, आपने रीपे नहीं किया, बैंक आपके अगेंस्ट केस फाइल कर सकता है, उसका भी एक क्या है, टाइम लिमिट है। तो ये लिमिटेशन एक्ट हमको अलग अलग चीज़ों का टाइम लिमिट्स बताएगा, केस फाइल करने का, अपील फाइल करने का, एप्लीकेशंस देने का, समझ आता है क्या बताएगा, टाइम लिमिट्स, वो देखेंगे।
सिविल प्रोसीजर कोड आपका है, सिविल प्रोसीजर कोड जितने भी सिविल केसेस होते हैं, जितने भी सिविल केसेस होते हैं, सिविल केसेस, उस पर लगता है सिविल प्रोसीजर कोड। जितने भी सिविल केसेस हैं हमारे, उनमें लगेगा कौन सा? सिविल प्रोसीजर कोड। और ये क्या लिखा है बेटा? प्रोसीजर। एक क्या है ये? प्रोसीजरल लॉ है। प्रोसीजर लॉ का मतलब कोर्ट कौन सा प्रोसीजर फॉलो करता है while dealing with the civil case. Court procedure follow करेगा ना कोई ना कोई, कि नहीं? प्रोसीजर फॉलो करता है कोर्ट, सिविल कोर्ट होते हैं, प्रोसीजर फॉलो करते हैं, तो कौन सा प्रोसीजर फॉलो करता है? Civil procedure code. क्लियर है? Law relating to crimes and procedures. बेटा देखो पहले क्या होता था, ये क्या लिखा है? Law relating to crimes and procedure. पहले क्या होता था, ये दो चैप्टर थे, पहले ये दो चैप्टर थे, समझ आ रहे हैं? फिफ्थ है, पहले दो चैप्टर थे, एक था आपका आईपीसी और एक था आपका सीआरपीसी। आज की डेट में क्या करा है, इन दोनों चैप्टर को मर्ज कर दिया। तो बेटा अट्ठारह से हो गए उन्नीस, दिमाग में रखना, अट्ठारह से एक बढ़ गया और उन्नीस, अट्ठारह से एक और ऐड हो गया, प्लस वन लिख दूं यहाँ पे, प्लस वन हो गया, ठीक है, उन्नीस हो गया अपने आप ही। अब देखो लॉ रिलेटिंग टू क्राइम्स ये है आईपीसी और प्रोसीजर्स ये है सीआरपीसी, समझ आ रहा? मगर आज की डेट में क्या है, मर्जर। और बेटा जब मर्ज हुआ तो बहुत सी अच्छी खासी चेंजेस इसमें आ गई, जो पहले नहीं था आज की डेट में डाल दिया, जो पहले था उसको हटा दिया। ऐसा भी चीजें हुई हैं, ऐसी भी चीजें हैं, ऐसी भी चीजें हैं जो मैंने जो मैंने देखी हैं। तो मैंने तो भैया पूरा अच्छे से जज कर लिया है, मैं तो एकदम तैयार हूँ उसके लिए, मैंने तो पूरा अच्छे रिसर्च करी हुई है ऑलरेडी कि क्या क्या था क्या क्या नहीं था, सब कुछ मेरे पास तो है, मैंने देख लिया ऑलरेडी देखा। वो अच्छा खासा इस चैप्टर में चेंज है, अच्छा खासा चेंज है, ऐसा नहीं कि चेंज नहीं है। मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, बहुत सी ऐसी चीज थी पहले जिसको क्या कर दिया, यहाँ पे नहीं है, और बहुत सी ऐसी चीज जो इसमें डाली वहां पे नहीं थी, ऐसा भी हुआ, ऐसा है। क्लियर है, समझ आ रहा? और दोनों चैप्टर क्या कर दिया, मर्ज करके एक बना दिया। जो हम लोग पहले अलग अलग पढ़ते थे, आज डेट में क्या कर दिया, मर्ज करके एक चैप्टर का नाम दे दिया है बस। लॉ तो दो ही है, लॉ तो दो, एक आईपीसी लगेगा एक सीआरपीसी लगेगा, पढ़ना तो दोनों ही है, समझ आ रहा है। नेक्स्ट देखिए इंडियन एविडेंस एक्ट, एविडेंस से समझ आ रहा है, ये भी एक क्रिमिनल लॉ में बहुत हेल्प करता है ये, ठीक है। एविडेंस एक्ट का मतलब क्या है, सबूत एंड ऑल समझ आता है, कोर्ट में सबूत देते हैं, सबूत पेश करते हैं जो भी, ठीक है, उस पर ये लॉ अप्लाई होगा, कौन सा सबूत एडमिट होगा, कौन सा एडमिट नहीं होगा, कब पेश करना है, सब चीजें इसके बारे में लिखी हुई है। राइट ऑफ इंफॉर्मेशन है, नॉर्मल सा इसमें आ गया, राइट ऑफ इंफॉर्मेशन समझ आता है, राइट टू इंफॉर्मेशन समझ आता है, आरटीआई, ठीक है, आरटीआई एप्लीकेशन फाइल करते हैं। और ऐसे और भी चैप्टर्स है, टॉर्ट्स है हमारा, स्टैंप है, और एक देखिए लॉ रिलेटिंग टू रजिस्ट्रेशन। अब ये जो है देखिए क्या लिखा है, लॉ रिलेटिंग टू रजिस्ट्रेशन। अगर पहले क्या था, रजिस्ट्रेशन एक्ट था खाली एक, आज की डेट में क्या कर दिया देखो, लॉ रिलेटिंग टू रजिस्ट्रेशन जो ये बोल दिया है बेटा, यहाँ पे एक खाली रजिस्ट्रेशन एक्ट नहीं है, यहाँ पे एक नहीं है, यहाँ पे ना ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट भी बना दिया है और साथ में रजिस्ट्रेशन दो है, समझ आ रहा है? तो दो लॉ बन गए, तो एक और ऐड कर देता हूँ नीचे आपके, एक और ऐड हो गया, कितने हो गए? 19 से हो गए 20। और बेटा ये इंटरप्रिटेशन स्टैट्यूट जो पहला था हमारा, यहाँ पे क्या है, जर्नल क्लॉजेज है यहाँ पे, प्लस मैं लिखता हूँ जर्नल क्लॉजेज एक्ट, तो कुछ पोर्शन यहाँ पे इसमें ब्रीफ दिया हुआ है, मगर जब ब्रीफिंग है तो वैसे पढ़ना तो पड़ेगा, 5-6 पेज तो है ही उसके, पढ़ना तो आपको पड़ेगा ही। तो एक बेटा ये है, तभी मैं बोलता हूँ सर 18 नहीं है 21 है आज की डेट में, दिख 18 रहे हैं आपको, मगर है कितने, 21। समझ आता है। और ये देखिए बेटा आपको ये, ये जो चैप्टर है, देखो मैं सर्कल कर रहा हूँ, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट और Indian contract act, sales of good act, negotiable और इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, ये चारों जो आपको दिख रहे हैं, एक चार ये और एक ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट दिख रहा है, टीपीए जो मैंने इधर बताया उसके अंदर है। ये पांचों के एकदम नए के नए हैं, ये पहले कहीं थे ही नहीं, पहले इनका रोल था ही नहीं कहीं। समझ आता है। जूरिस्प्रूडेंस इंटरप्रिटेशन जनरल लॉज का जो बुक है आपकी, मॉड्यूल है, जो सिलेबस है, इसमें ये पांच चैप्टर तो थे ही नहीं, ये तो एकदम न्यूली इंसर्टेड है, ये सब न्यूली इंसर्टेड है, इसकी कहानी कहीं थी नहीं, आज की डेट में क्या है, नया है। समझ आता है। तो इन शॉर्ट मैं बोलना चाह रहा हूं कि there are not 18 chapters, but अगर देखा जाए तो देयर आर इन टोटल 21। हम लोगों को पूरा का पूरा 21 चैप्टर्स करने हैं अच्छे से। क्लियर है? आता है समझ? क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, क्लियर है तो चलिए थैंक यू है। अब आप लोग बताओ कुछ आपको डाउट, आप पूछ के क्लियर करो उसको।